अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? हमारी आज की वीडियो बहुत स्पेशल वीडियो है। आज की वीडियो में हम NED के एंट्री टेस्ट की तैयारी करेंगे। वेट, कहीं आपको ऐसा तो नहीं लग रहा कि ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है? आप किसी भी यूनिवर्सिटी का कॉम्पिटिटिव एग्जाम दे रहे हो, ये वीडियो आपके लिए उतनी ही इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो में हम ऑलमोस्ट 280 एमसीक्यूज के बारे में डिस्कस करेंगे। इन एमसीक्यूज की पीडीएफ का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ-साथ में बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिए। आइए स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट एमसीक्यू है carbohydrates contain functional group. Carbohydrates में कौन सा फंक्शनल ग्रुप मौजूद होता है? देखें, कार्बोहाइड्रेट्स में पॉलीहाइड्रोक्सी ग्रुप भी होता है, यानी कि OH ग्रुप भी होते हैं बहुत सारे, और साथ साथ में पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोज भी होते हैं, यानी कि उसके अंदर functional group C double bond with O ये भी शामिल हो सकता है, और साथ साथ में उसमें पॉलीहाइड्रोक्सी अल्डोज भी शामिल हो सकता है जो कि अल्डिहाइड है। अल्डिहाइड यानी कि कार्बन का डबल बॉन्ड ऑक्सीजन के साथ में और एक हाइड्रोजन। तो ये तीनों फंक्शनल ग्रुप कार्बोहाइड्रेट्स के अंदर शामिल हो सकते हैं। तो सही आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ दीज। आइए आगे बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट एमसीक्यू है 5 M L of 1 molar NaOH, amount of NaOH present. हमसे पूछा जा रहा है कि लिक्विड, एक लिक्विड के अंदर सोडियम हाइड्रोक्साइड को डिसॉल्व किया गया है। अब सोडियम हाइड्रोक्साइड का, कि सोडियम हाइड्रोक्साइड की मोलैरिटी होनी चाहिए 1 मोलर और वॉल्यूम बता रहे हैं 5 एम एल। हमें बता रहे हैं कि कितना मास सोडियम हाइड्रोक्साइड का मौजूद होना चाहिए। तो आइए ज़रा इसको कैलकुलेट करते हैं। हमारे पास फॉर्मूला होता है मोलैरिटी का, molarity equals to mass upon molar mass divided by volume. और आज हम कैलकुलेटर भी यूज़ करेंगे क्योंकि NED में कैलकुलेटर अलाउड है। तो ज़रा आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम वैल्यूज़ पुट कर लेते हैं। यहाँ पर मोलैरिटी की जगह पे हमने लिखा 1, मोलैरिटी की जगह पे हमने लिख लिया 1, और साथ साथ में मास की जगह पे हमने स्मॉल एम लिखा। सोडियम हाइड्रोक्साइड का मोलर मास निकालेंगे तो सोडियम का हो जाएगा, सोडियम का हो जाएगा 23, ऑक्सीजन का हो जाएगा हमारे पास 16 और हाइड्रोजन का हो जाएगा 1। तीनों को एडअप कर लेंगे तो ये हो जाएगा 40। तो मोलर मास आएगा हमारे पास 40। अब वॉल्यूम 5 एम एल अगर आप पुट कर देंगे तो ये गलत हो जाएगा क्योंकि ये मिलीलीटर के अंदर है, तो आपको इसको लीटर के अंदर कन्वर्ट करना पड़ेगा। लीटर के अंदर कन्वर्ट करने के लिए 5 को डिवाइड करना पड़ेगा 1000 से, तो 5 डिवाइड बाय 1000 हमारे पास आंसर आ जाएगा, अ, जीरो फाइव एक्सपोनेंशियल माइनस थ्री। तो हमारे पास आ जाएगा 5 एक्सपोनेंशियल माइनस थ्री, ये एक आंसर आ चुका है। अब ये डिनोमिनेटर में 1 से जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये हो जाएगा 5 exponential minus three equals to M upon forty. अब ये 40 डिवाइड में है, ये जाके 5 एक्सपोनेंशियल माइनस थ्री से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो हमारा सही आंसर बन जाएगा 1 अपॉन फाइव या 0.2। तो हमारा Option A is the right answer. आइए बढ़ते हैं एमसीक्यू नंबर थ्री के ऊपर। तो एमसीक्यू नंबर थ्री के अंदर हमसे कहा जा रहा है कि a twenty gram mono atomic gas, mono atomic gas कौन सी होती है? जैसे कि helium, neon, xenon, argon, krypton वगैरह, ये मोनो एटॉमिक होती हैं क्योंकि सिंगल एटम की फॉर्म में गैसेस स्टेट के अंदर होती हैं। बाकी सारी जितनी भी गैसेस हैं वो डायटॉमिक होती हैं, जैसे कि क्लोरीन, फ्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन वगैरह। अब देखें हमारे पास एक मोनो एटॉमिक गैस है, उसका मास बता रहा है कि मास है ट्वेंटी ग्राम और वो ऑक्यूपाई कर रहा है forty four point eight decimetre cube. Volume given है, स्टैंडर्ड टेम्परेचर और प्रेशर पे हमें मालूम करना है atomic mass weight. Atomic mass weight का मतलब यह है कि क्योंकि वो मोनो एटॉमिक गैस है तो उसका एटॉमिक मास ही फाइंड आउट करना है। अगर वो डायटॉमिक होती तो हम मॉलिक्यूलर मास फाइंड आउट करते हैं। तो कैसे फाइंड आउट करेंगे? मास गिवन है ट्वेंटी ग्राम और वॉल्यूम गिवन है forty four point eight decimetre cube, standard temperature और प्रेशर। देखिए स्टैंडर्ड टेम्परेचर होता है टू सेवेंटी थ्री केल्विन और स्टैंडर्ड प्रेशर होता है one atmospheric. Atomic mass find out करना है तो यानी कि कैपिटल एम की वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है और आर की वैल्यू आपको पता ही होगी, आर की वैल्यू होती है zero point zero eight two one. Formula अभी तक आप गेस कर चुके होंगे, जी बिल्कुल सही। फॉर्मूला हमारा सही यहाँ पे जो यूज़ होगा वो हो जाएगा P V equals to N R T. अब प्रेशर की जगह पे लगेगा वन एटमॉस्फेरिक, वॉल्यूम की जगह पे forty four point eight, number of moles की जगह पे mass upon molar mass, R की जगह पे zero point zero eight two one और टेम्परेचर की जगह पे टू सेवेंटी थ्री। यहाँ पे फोर्टी फोर पॉइंट एट अपनी जगह पर रहेगा, बाकी तीनों वैल्यूज़ यहाँ पर मल्टीप्लाई में नीचे आके डिवाइड हो जाएंगी। तो मास हमें गिवन है कितना, ट्वेंटी ग्राम मल्टीप्लाई बाय, इसको दूसरे तरीके से भी सॉल्व कर सकते हैं। एक काम करें आप मोलर मास जो डिनोमिनेटर में वो सा, सामने लेके चले आए लेफ्ट हैंड साइड पे, तो वो मल्टीप्लाई में आ जाएगा और सिर्फ फोर्टी फोर पॉइंट एट को डिनोमिनेटर में ले आए, इससे ज़्यादा आसानी से सॉल्व हो जाएगा। तो देखिए इसको कैसे करना है, फोर्टी फोर पॉइंट एट ये यहाँ पर मल्टीप्लाई में मोलर मास ऊपर आ गया, मास की जगह पे आ जाएगा ट्वेंटी ग्राम, zero point zero eight two one अपनी जगह पे आ जाएगा और यहाँ पे लिखा हुआ है टू सेवेंटी थ्री और फोर्टी फोर पॉइंट एट मल्टीप्लाई में था, इधर आके डिवाइड हो गया। अब इन सबको आप सॉल्व कर लें, तो जब आप सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर आएगा twenty multiply by zero point zero eight two one multiply by two seventy three और डिवाइडेड बाय फोर्टी फोर पॉइंट एट। तो इसका सही आंसर आएगा टेन। तो मोलर मास हमारा हो जाएगा टेन ग्राम। अब ये मोलर मास नहीं है, एक्चुअली एटॉमिक मास है, वही बात जो हम डिस्कस कर चुके हैं, क्योंकि ये गैस मोनो एटॉमिक है तो कॉन्सेप्चुअली इसका मास, मोलर मास या इसका मॉलिक्यूलर मास जो है वो मॉलिक्यूलर मास नहीं कहलाएगा बल्कि एटॉमिक मास कहलाएगा। आइए बढ़ते हैं एमसीक्यू नंबर फोर के ऊपर। एमसीक्यू नंबर फोर के अंदर हमसे पूछा जा रहा है कि इथाइल अल्कोहल के एक मोल को रिक्वायर्ड है थ्री मोल्स ऑफ ऑक्सीजन।
तो कितने मोल्स रिक्वायर्ड होंगे ऑक्सीजन गैस के for forty six, for fifty six gram of ethane. Ethane के 56 ग्राम को बर्न करने के लिए ऑक्सीजन के कितने मोल्स रिक्वायर्ड होंगे। तो आप यहाँ पर ये कर सकते हैं कि ईथेन का रिलेशन लगा दें ऑक्सीजन गैस के साथ में। देखिए ईथेन का फॉर्मूला क्या होता है, ईथेन का फॉर्मूला हो गया सी टू एच सिक्स। अगर इसको बर्न करना है तो in the presence of oxygen burn करेंगे। जब in the presence of oxygen burn करेंगे तो हमारे पास बन जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड और साथ साथ में वाटर वेपर्स। अब देखें ईथेन गैस का मास है, अगर आप ईथेन गैस के नंबर ऑफ मोल्स को कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पे कार्बन है दो, यहाँ पे कार्बन है एक, तो यहाँ पे सबसे पहले इक्वेशन को बैलेंस कर लेंगे, हो जाएगा two C O two, hydrogen है सिक्स, तो यहाँ पे आपको थ्री एच टू ओ से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो ये बन जाएगा थ्री एच टू ओ। अब ऑक्सीजन गैस की बात करते हैं, देखिए यहाँ पर ऑक्सीजन है टू टू ज़ा फोर, फोर प्लस थ्री ऑक्सीजन हो गया, यहाँ पे टोटल हो गया सेवन। यहाँ पर लिखा हुआ है ओ टू, ओ टू को बैलेंस करने के लिए आपको थ्री पॉइंट फाइव मोल्स लेने पड़ेंगे, यहाँ पे आ जाएंगे three point five moles of O two. हमारे पास नंबर ऑफ मोल्स का फॉर्मूला है, number of moles equals to mass upon molar mass. लेकिन आप एक काम कर लें, इसको दूसरे तरीके से सॉल्व कर लें। ऑक्सीजन गैस का मोलर मास होता है सिक्सटीन, सिक्सटीन को टू से मल्टीप्लाई कर लें तो थर्टी टू, थर्टी टू को मल्टीप्लाई कर लें थ्री पॉइंट फाइव से, तो यहाँ पे हमारा आंसर आ जाएगा वन वन टू। जबकि इथेन गैस का अगर आप मास निकालेंगे, मोलर मास निकालेंगे तो ये आ जाएगा कार्बन का ट्वेल्व, ट्वेल्व टू से twenty four, twenty four plus six thirty, तो यहाँ पे आ जाएगा थर्टी। अब देखिए यहाँ पे आपने लिखा सी टू एच सिक्स, साथ में रेशो बना के लिखा वन वन टू। अब यहाँ पे रेशो बना के लिखा ऑक्सीजन गैस। अब देखिए इथेन गैस का मोलर मास है थर्टी और यहाँ पे ऑक्सीजन गैस का है वन वन टू। अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे कि हम यहाँ पे इथेन का मोलर मास गिवन था हमें थर्टी, वो हमने लिख लिया, आ, मास गिवन था हमें फिफ्टी सिक्स, वो भी लिख लिया, साथ में रेशो भी बना लिया। अब ऑक्सीजन गैस का सबसे पहले मास निकालना है, तो यहाँ पे हमने एम लिख लिया। अभी क्या हो जाएगा thirty multiply by M equals to one one two multiply by fifty six. अब ये क्या हो जाएगा, मास अपनी जगह पर रहेगा, वन वन टू को मल्टीप्लाई कर लें फिफ्टी सिक्स से और डिवाइड कर लें थर्टी से, तो हमारे पास आंसर आएगा टू ज़ीरो नाइन ग्राम। अब टू ज़ीरो नाइन ग्राम इसका सही आंसर है, लेकिन हमें ऑप्शंस के अंदर क्या ऑप्शन गिवन है, हमें एक ऑप्शन गिवन है one ninety two gram of oxygen. देखिए one ninety two gram of oxygen two zero nine के करीब है, लेकिन बहुत ज़्यादा करीब नहीं है। लेकिन अगर आप बाकी दोनों ऑप्शंस को देखेंगे तो बाकी दोनों ऑप्शंस बिल्कुल ही गलत हैं। जैसे कि यहाँ पर अगर आप देखेंगे eighty one point eight four decimetre cube, तो eighty one point eight four decimetre cube यहाँ पर किसी भी सूरत नहीं आ सकता। अगर आप ऑक्सीजन गैस का मास निकालें और उसको उसके मोलर मास से डिवाइड करें तो किसी भी तरह से नंबर ऑफ मोल्स आपके पास थ्री, नंबर ऑफ मोल्स आपके पास सिक्स नहीं आएंगे और वॉल्यूम आपके पास एटी वन पॉइंट एट फोर नहीं आएगा। तो हमारे पास सही आंसर यहाँ पर वन नाइन्टी टू ग्राम को ही टिक करना पड़ेगा। अगर ऑल ऑफ दीज के बजाय सही ऑप्शन होता है नन ऑफ दीज, तो हम उसको टिक कर कर आगे बढ़ते हैं, क्योंकि तीनों ऑप्शन ही यहाँ पर रॉन्ग हैं। आइए आगे बढ़ते हैं, एमसीक्यू नंबर फाइव पे आते हैं। एमसीक्यू नंबर फाइव में लिखा हुआ है minus forty two degree Fahrenheit is equals to minus forty two degree Fahrenheit जो है वो सेंटीग्रेड के अंदर किस चीज़ के बराबर होगा। तो देखिए minus forty two degree Fahrenheit है, अगर आपको फ़ारेनहाइट से फ़ॉरेनहाइट से सेंटीग्रेड की तरफ मूव करना है तो आप ये करेंगे, पहले फ़ॉरेनहाइट की वैल्यू में से 32 को माइनस कर लेंगे। जैसे माइनस फोर्टी टू माइनस कर लें आप इसके अंदर 32, फिर आप इसको मल्टीप्लाई कर दें पॉइंट फाइव सिक्स सिक्स से, तो आपके पास आंसर आ जाएगा। जैसे मैं यहाँ पर कर रहा हूँ, यहाँ पर हमने क्या किया, minus forty two minus thirty two, फिर इसको मल्टीप्लाई कर दिया पॉइंट फाइव फाइव सिक्स सिक्स से, तो हमारे पास सही आंसर आ जाएगा माइनस फोर्टी वन पॉइंट वन, जो कि ऑप्शन डी है, और ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर है। एक बात यहाँ पर और समझ लीजिए कि सेंटीग्रेड और फ़ॉरेनहाइट का स्केल माइनस फोर्टी पर कोइंसाइड कर जाते हैं, यानी कि माइनस फोर्टी डिग्री फ़ॉरेनहाइट और माइनस फोर्टी डिग्री सेंटीग्रेड, ये दोनों आपस में बराबर होते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। एमसीक्यू नंबर सिक्स के अंदर हमसे पूछा जा रहा है benzene does not perform dash reaction. Benzene इसमें से कौन सा रिएक्शन परफॉर्म नहीं करता? देखिए बेंजीन ने इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन भी परफॉर्म किया है और इसको हम अपने टेक्स्ट बुक के अंदर बहुत ज़्यादा पढ़ चुके हैं, Friedel Craft acylation, alkylation, halogenation, nitration, sulphonation वगैरह वगैरह। अब देखें बेंजीन के अंदर एडिशन भी होती है, क्योंकि उसके अंदर क्लोरीन गैस ऐड करो in the presence of sunlight या हाइड्रोजनेशन का प्रोसेस करो तो बेंजीन के अंदर एडिशन हो जाती है। अगर बेंजीन के अंदर ऑक्सीडेशन की बात करेंगे तो बेंजीन के अंदर ऑक्सीडेशन भी हो जाएगी। जब बेंजीन की ऑक्सीडेशन करते हैं तो हमारे पास बन जाता है मैलिक एनहाइड्राइड और साथ साथ में बेंजीन ट्राइओजोनाइड भी, दो अलग अलग कंपाउंड्स हमारे पास फॉर्म होते हैं अलग अलग ऑक्सीडेशन के प्रोसेस से। इसका मतलब बेंजीन ये तीनों रिएक्शंस परफॉर्म करता है। कौन सा रिएक्शन परफॉर्म नहीं करता बेंजीन? बेंजीन कभी भी एलिमिनेशन रिएक्शन परफॉर्म नहीं करता। आइए आगे बढ़ते हैं। एंजाइम इज, एंजाइम इनमें से क्या चीज़ है? फैट्स, प्रोटीन्स, विटामिन्स या फैटी एसिड्स। तो देखें अमाइनो एसिड्स, अब आप सोच रहे होंगे अमाइनो एसिड्स यहाँ पर कहाँ से आ गए, तो एक बात समझ लीजिए अमाइनो एसिड्स ही से सारा ताल्लुक स्टार्ट होता है। अमाइनो एसिड्स जब आपस में पॉलीमराइज होते हैं तो वो फॉर्म करते हैं प्रोटीन, और प्रोटीन आपस में पॉलीमराइज होके एंजाइम बनाते हैं, यानी कि एंजाइम्स में प्रोटीन शामिल हैं और प्रोटीन में अमाइनो एसिड शामिल हैं। अगर इसका सवाल दूसरे तरीके से पूछेंगे कि प्रोटीन इनमें से क्या है, तो प्रोटीन अमाइनो एसिड है, प्रोटीन एंजाइम नहीं है। एंजाइम प्रोटीन से बना है, प्रोटीन एंजाइम से नहीं बना। तो बहरहाल हमारे पास एमसीक्यू नंबर सेवन पे हमसे पूछा गया है एंजाइम क्या चीज़ है, तो एंजाइम प्रोटीन्स की पॉलीमराइजेशन से बनता है, तो प्रोटीन इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, एमसीक्यू नंबर एट में हमसे पूछा जा रहा है glucose and fructose are dash isomers. Glucose और फ्रक्टोज कौन से आइसोमर्स होते हैं? तो ग्लूकोज और फ्रक्टोज फंक्शनल ग्रुप आइसोमर्स होते हैं, क्योंकि ग्लू-, ग्लूकोज के अंदर सी एच ओ ग्रुप शामिल होता है, अल्डिहाइडिक ग्रुप, और फ्रक्टोज के अंदर कीटोनिक ग्रुप शामिल होता है, सी डबल ओ ग्रुप। बाकी दोनों पॉलीहाइड्रोक्सी अपनी जगह पे होते हैं, लेकिन इसका सही आंसर हो जाएगा फंक्शनल ग्रुप आइसोमर्स, इनके अंदर फंक्शनल ग्रुप चेंज होता है।
एमसीक्यू नंबर नाइन पर बढ़ते हैं। एमसीक्यू नंबर नाइन पर हमसे कहा गया है valence shell electronic configuration of an element is four P one. एक एलिमेंट की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है four P one. What is incorrect for it, इसमें कौन सी बात उसके लिए गलत है। सबसे पहली चीज़ के अंदर पूछा जा रहा है कि ग्रुप ए, ऑप्शन ए कि वो ग्रुप फोर ए से बिलोंग करता है और फर्स्ट पीरियड से। Four P one, four P one का सीधा सीधा मतलब ये होगा कि पीरियड नंबर फोर है और पी वन है तो इसके पीछे फोर एस टू भी आ रहा होगा, तो एस टू और पी वन टोटल मिला के हो जाएगा थ्री ए, तो हमारे पास बन जाएगा पीरियड फोर और group three A. Group three A और पीरियड फोर वाला ऑप्शन बी सही है, लेकिन अगर आप देखेंगे तो ऑप्शन ए कंप्लीटली गलत लिखा हुआ है। ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर होगा, हमें बताना था इनकरेक्ट स्टेटमेंट। तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट में हमें पता लग गया कि थ्री ए सही आंसर होना चाहिए, यहाँ पे लिखा हुआ है ग्रुप फोर ए, तो ये गलत हो जाएगा, और फर्स्ट पीरियड लिखा हुआ है, हालांकि सही आंसर है फोर्थ पीरियड, तो ये भी हमारा गलत ऑप्शन हो जाएगा। अब नीचे ऑप्शन सी और ऑप्शन डी पे आपको जाने की जरूरत पड़ेगी नहीं, लेकिन मैं यहाँ पे फिर भी आपके लिए एक्सप्लेन कर देता हूँ। एन से मुराद होता है नंबर ऑफ पीरियड, तो देखिए पीरियड नंबर फोर है तो एन की वैल्यू हो जाएगी फोर, क्योंकि एन से मुराद नंबर ऑफ शेल और जितने शेल्स होते हैं उतना उत, उस पीरियड से वो बिलोंग करता है। तो अगर चार शेल्स हैं तो फोर्थ पीरियड से बिलोंग करेगा। अब एल इक्वल्स टू वन लिखा हुआ है, देखें एल से मुराद होता है एजीमुथल क्वांटम नंबर। एल की वैल्यू अगर जीरो होगी तो एस ऑर्बिटल, एल की वैल्यू वन होगी तो पी ऑर्बिटल, एल की वैल्यू टू होगी तो डी ऑर्बिटल और एल की वैल्यू थ्री होगी तो एफ ऑर्बिटल। अब देखें एल की वैल्यू वन भी है यहाँ पे क्योंकि पी ऑर्बिटल है, फोर पी वन लिखा हुआ है, तो इसका मतलब एल इक्वल्स टू वन भी हमारा सही आंसर है। अब बात करते हैं एमसीक्यू नंबर ऑप्शन नंबर डी के ऊपर, तो यहाँ पे लिखा हुआ है magnet magnetic quantum number minus one, zero और प्लस वन होगा। तो हमें ये बात पता है कि मैग्नेटिक क्वांटम नंबर जो होता है वो फंक्शन होता है एजीमुथल क्वांटम नंबर का। अगर एजीमुथल क्वांटम नंबर की वैल्यू वन है तो मैग्नेटिक क्वांटम नंबर की वैल्यू माइनस वन से लेके प्लस वन तक होगी। तो इस हिसाब से चौथा ऑप्शन भी, फोर्थ ऑप्शन भी बिल्कुल सही है, सिर्फ ऑप्शन ए यहाँ पर गलत है, बाकी तीनों ऑप्शन यहाँ पर सही दिए हुए हैं। तो इसका मतलब हमारा राइट आंसर ऑप्शन ए है। आइए आगे बढ़ते हैं। एमसीक्यू नंबर टेन के अंदर हमसे क्या कहा जा रहा है, एमसीक्यू नंबर टेन में हमसे कहा जा रहा है कि element with second highest percentage in stainless steel is, वो एलिमेंट जिसके अंदर स्टेनलेस स्टील में वो एलिमेंट जिसकी हाईएस्ट परसेंटेज है वो एलिमेंट कौन सा है, तो वो एलिमेंट है क्रोमियम, क्योंकि सबसे हाईएस्ट परसेंटेज होती है आयरन की, हाईएस्ट परसेंटेज होती है आयरन की, आयरन की परसेंटेज सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा होती है। अब क्रोमियम की परसेंटेज और निकल की परसेंटेज डिपेंड करता है कि आप कौन सी ग्रेड का स्टील ले रहे हैं। अगर आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ का यानी बहुत ज़्यादा मजबूती वाला स्टील चाहिए तो उसके अंदर आयरन की कॉम्पोजिशन और ज़्यादा बढ़ जाएगी, और अगर शाइन के हिसाब से या आ, उसको कोरोजन से रोकने के लिए आपने स्टील ख़रीदना है तो उसके अंदर आयरन, उसके अंदर क्रोमियम की और निकल की परसेंटेज अलग अलग हो जाएगी। लेकिन फिर भी क्रोमियम की जो एवरेज परसेंटेज होती है वो ट्वेल्व परसेंट से लेकर एटीन परसेंट तक होती है, जबकि निकल की एवरेज परसेंटेज, निकल की एवरेज परसेंटेज टू परसेंट से लेकर एट परसेंट तक होती है।
तो हमारा इस हिसाब से सही आंसर हो जाएगा कि क्रोमियम की सेकंड हाईएस्ट परसेंटेज है आयरन के बाद, तो chromium is the right answer. अब आगे बढ़ते हैं एमसीक्यू नंबर 11 पे। एमसीक्यू नंबर 11 पे हमसे कहा जा रहा है formula of potassium permanganate is. तो, अ, formula of potassium manganate is, देखें यहाँ पे पोटेशियम मैग्नेट का फॉर्मूला पूछ रहे हैं और एक जगह पे पूछेंगे पोटेशियम पर मैग्नेट का फॉर्मूला, तो मैं आपको दोनों के अंदर डिफरेंस समझा देता हूँ। पोटेशियम मैग्नेट लिखा हुआ है तो इसका आंसर हो जाएगा के टू एम एन ओ फोर, और अगर पूछें पोटेशियम पर मैग्नेट तो इसका फॉर्मूला हो जाएगा के एम एन ओ फोर। अभी फिलहाल उन्होंने पूछा है पोटेशियम मैग्नेट, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी के टू एम एन ओ फोर। अब आगे बढ़ते हैं एमसीक्यू नंबर 12 पे। एमसीक्यू नंबर 12 में हमसे पूछा जा रहा है respective names of N O, N O two minus one और N O three minus one. देखें ये एक ऐसा एमसीक्यू है जो कि आपसे पूछा गया था NED के पास पेपर्स में, और ये सारे एमसीक्यूज हम NED के पास पेपर्स के ही डिस्कस कर रहे हैं। लेकिन ये जब NED के अंदर ये वाला एमसीक्यू आया था तो उसके ऑप्शंस चारों गलत थे, तो मैंने यहाँ पे चारों गलत ऑप्शंस ही लिखे हैं और उस पर प्लस वन के प्लस वन दिया गया था, मतलब यानी कि प्लस वन ग्रेस मार्क्स दिए गए थे इस एमसीक्यू के ऊपर। लेकिन हमने चारों ऑप्शंस गलत लिखे हैं। आपको समझाता हूँ इस एमसीक्यू के अंदर पूछा क्या जा रहा है। पूछ रहे हैं कि रिस्पेक्टिव नेम्स एन ओ का, एन ओ टू माइनस वन का और एन ओ थ्री माइनस वन का क्या होगा। तो देखें एन ओ को कहा जाता है नाइट्रिक ऑक्साइड, नाइट्रिक ऑक्साइड, और एन ओ टू माइनस वन को कहा जा, कहा जाता है नाइट्राइट, आखिर में टी लगेगा, और एन ओ थ्री माइनस वन को कहा जाता है नाइट्रेट। अच्छा एक चीज़ और समझ लीजिए कि एन माइनस थ्री लिखा हो तो उसको कहा जाता है नाइट्राइट। अभी तो फिलहाल एन माइनस थ्री नहीं पूछा गया, लेकिन उसका नाम दे दिया गया है। चारों ऑप्शंस में नाइट्राइट, नाइट्राइट और नाइट्राइट आपको दिख जाएगा, किसी भी ऑप्शन में आपको नाइट्रिक ऑक्साइड नहीं दिखेगा, यानी कि ये ऑप्शन मौजूद ही नहीं है। तो अब हम किसको टिक करेंगे? देखें हमारे पास रिस्पेक्टिव नेम क्या होना चाहिए कि सबसे सेकंड लास्ट में आना चाहिए नाइट्राइट और फिर आखिर में आना चाहिए नाइट्रेट। तो इसके हिसाब से देख लें सबसे सही आंसर कौन सा हो जाएगा। यहाँ पे आखिर में नाइट्राइट गिवन है तो ऑप्शन ए गलत हो जाएगा, आखिर में नाइट्राइट गिवन है तो ये भी गलत हो जाएगा, और यहाँ पर ऑप्शन सी के अंदर नाइट, यहाँ पे ऑप्शन सी में भी आखिर में नाइट्राइट गिवन है तो ये भी गलत हो जाएगा, और ऑप्शन डी के अंदर नाइट्राइट, नाइट्रेट और नाइट्राइट गिवन है, ये, ये वाला ऑप्शन भी गलत हो जाएगा क्योंकि इसके अंदर चारों ही ऑप्शन जैसे कि मैंने आपको बताया था गलत थे। सही अगर इसकी नाम की क्लासिफिकेशन की जाएगी तो सबसे पहले आएगा एन ओ का नाम जो कि हो जाएगा नाइट्रिक ऑक्साइड। नाइट्रिक ऑक्साइड के बाद जो अगला नाम आएगा वो आएगा एन ओ टू माइनस वन का, और एन ओ टू माइनस वन का नाम हो जाएगा नाइट्राइट, और एन ओ टू माइनस वन के बाद अगला नाम आएगा एन ओ थ्री माइनस वन का, और एन ओ थ्री माइनस वन का नाम हो जाएगा नाइट्रेट। और अगर एन ओ से पहले गिवन होता एन माइनस थ्री तो एन माइनस थ्री का नाम हो जाता है नाइट्राइड, आखिर में डी। देखिए ये चारों कितना कंफ्यूजिंग है और यहाँ पे चारों ऑप्शंस गलत थे, लेकिन बहरहाल आपको सही आंसर पता लग चुका है। तो आइए आगे बढ़ते हैं। एमसीक्यू नंबर 13 के अंदर हमसे पूछा जा रहा है total number of sigma bonds in benzene. Benzene के अंदर टोटल सिग्मा बॉन्ड्स कितने होते हैं? तो हम बेंजीन का स्ट्रक्चर ड्रॉ कर लेते हैं।
बेंजीन के अंदर अगर आप देखेंगे हर कॉर्नर पे एक कार्बन मौजूद है और एक हाइड्रोजन, हर कॉर्नर पे एक कार्बन एक हाइड्रोजन एक कार्बन एक हाइड्रोजन, इस तरह से टोटल छः कार्बन हो जाएंगे और छः हाइड्रोजन हो जाएंगे। छः कार्बन के आपस में जो सिंगल बॉन्ड्स होंगे वो हो जाएंगे छः सिग्मा बॉन्ड्स, और छः हाइड्रोजन के कार्बन के साथ जो बॉन्ड होंगे वो भी हो जाएंगे छः सिग्मा बॉन्ड्स। तो टोटल सिग्मा बॉन्ड हो जाएंगे यहाँ पे ट्वेल्व, और जो तीन ऑल्टरनेट डबल बॉन्ड्स हैं ये बन जाएंगे थ्री पाई बॉन्ड्स। तो हमारा इसका सही आंसर हो जाएगा total number of sigma bond in benzene is twelve, और अगर पाई बॉन्ड्स का पूछा जाता तो उसका सही आंसर हो जाता थ्री। आइए आगे बढ़ते हैं एमसीक्यू नंबर फोर्टीन पे। तो एमसीक्यू नंबर फोर्टीन में हमसे पूछा जा रहा है carbohydrates are mainly composed of. Carbohydrates इनमें से किस चीज़ से मिलकर बनते हैं? तो कार्बोहाइड्रेट्स मिलकर बनते हैं कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलकर। आगे बढ़ते हैं एमसीक्यू नंबर फिफ्टीन में हमसे पूछा जा रहा है प्रोटीन इज डैश. प्रोटीन इसमें से क्या चीज़ है? तो प्रोटीन हमने पढ़ा था कि प्रोटीन एंजाइम नहीं होते, प्रोटीन अमाइनो एसिड से मिलकर बनते हैं। प्रोटीन कैटालिस्ट भी नहीं होते हैं, प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट्स भी नहीं है, एंजाइम भी नहीं है। एंजाइम्स प्रोटीन से मिलकर बनते हैं, लेकिन प्रोटीन एंजाइम से मिलकर नहीं बनते, प्रोटीन अमाइनो एसिड से मिलकर बनते हैं। तो सही आंसर होगा इसका नन ऑफ दीज। आइए आगे बढ़ते हैं। एमसीक्यू नंबर सिक्सटीन में हमसे पूछा जा रहा है which of the following is the wrong configuration. इसमें कौन सी रॉन्ग कॉन्फ़िगरेशन है? देखिए सबसे पहली इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है one S two, two S two, two P six, three S two और थ्री पी थ्री। इस इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में कोई मसला नहीं है, इसलिए ये हमारा राइट आंसर भी नहीं है। हमें बताना है रॉन्ग ऑप्शन। अब आगे बढ़ते हैं। अब एमसीक्यू नंबर ऑप्शन नंबर बी के अंदर पूछा जा रहा है one S two, two S two, two P X two, two P Y one और टू पी जेड वन। इस इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के अंदर भी हुंड्स रूल को फॉलो किया जा रहा है, यानी कि पहले पी एक्स फिर पी वाई और पी जेड के अंदर इक्वल इलेक्ट्रॉन्स आएंगे, फिर उसके बाद वापसी दोबारा पी एक्स के अंदर एक और इलेक्ट्रॉन आएगा। तो हुंड्स रूल यहाँ पर फॉलो हो रहा है। इस इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में भी कोई मसला नहीं है, तो इसलिए ये भी हमारा सही आंसर नहीं है। अब बढ़ते हैं एमसीक्यू नंबर ऑप्शन नंबर सी पे। तो ऑप्शन नंबर सी के अंदर हमसे कहा जा रहा है one S two, two S two, two P X two, two P Y one और टू पी जेड जीरो। अब ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन रॉन्ग है और यही हमारा सही आंसर भी है। इसकी वजह ये है कि सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो one S two, two S two, two P X two और टू पी वाई वन, फिर टू पी जेड जीरो लिखा हुआ है। जबकि हुंड्स रूल यह कहता है कि इलेक्ट्रॉन्स को अगर डीजनरेट ऑर्बिटल्स अवेलेबल हैं, डीजनरेट ऑर्बिटल्स होने का मतलब यह है कि सेम एनर्जी वाले ऑर्बिटल्स अवेलेबल हैं, तो इलेक्ट्रॉन्स अलग-अलग रहना पसंद करेंगे बजाय ये के साथ रहें। तो पी एक्स और पी एक्स के अंदर दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये एक साथ रहना पसंद नहीं करेंगे जबकि पी जेड खाली पड़ा हुआ है। तो अब ये क्या करेंगे कि पी एक्स में से एक इलेक्ट्रॉन जंप करके चले आएगा पी जेड के अंदर, और इस तरह से इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगी one S two, two S two, two P X one, two P Y one और टू पी जेड वन। ये सही इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगी। ऊपर वाली इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हुंड्स रूल को फॉलो नहीं कर रही, इसलिए हमारा सही आंसर है क्योंकि हमें रॉन्ग ऑप्शन बताना था।
तो option C is the right answer. आइए आगे बढ़ते हैं। एमसीक्यू नंबर 17 में हमसे पूछा जा रहा है for exothermic reactions the enthalpies of reactants are. देखिए एक्सोथर्मिक रिएक्शंस के अंदर जो रिएक्टेंट्स की इंथैल्पीज हैं वो ज़्यादा होती हैं प्रोडक्ट से, कम होती हैं प्रोडक्ट से, या प्रोडक्ट के बराबर होती हैं, या कोई भी ऑप्शन ठीक नहीं है। इन चारों ऑप्शन में से हमें बताना है। अगर आप एक्सोथर्मिक रिएक्शन के अंदर फोकस करेंगे तो एक्सोथर्मिक रिएक्शंस के अंदर रिएक्टेंट्स की इंथैल्पी बहुत ज़्यादा होती है। अब एक्सोथर्मिक रिएक्शन में रिएक्टेंट्स प्रोडक्ट बनाने से पहले हीट लॉस करते हैं और हीट लॉस करने के बाद वो कन्वर्ट हो जाते हैं प्रोडक्ट्स के अंदर। तो इसका मतलब ये हुआ कि रिएक्टेंट्स का हीट कंटेंट या इसकी इंथैल्पी ज़्यादा होगी और जब वो हीट लॉस कर देंगे तो जो प्रोडक्ट फॉर्म होगा, प्रोडक्ट जो फॉर्म होंगे उनका हीट कंटेंट कम होगा। यहाँ पे हीट कंटेंट इनका कम हो जाएगा। इसका मतलब यह है कि रिएक्टेंट्स की इंथैल्पी ज़्यादा है और प्रोडक्ट्स की इंथैल्पी कम है। तो higher than the products is the right answer. MCQ number 18 की तरफ बढ़ते हैं। एमसीक्यू नंबर 18 में हमसे पूछा जा रहा है number of secondary hydrogen in two three dimethyl butane is. Two three dimethyl butane के अंदर कितने सेकेंडरी हाइड्रोजन होंगे? तो उसके लिए हमें सबसे पहले ये पता करना पड़ेगा कि यहाँ पे सेकेंडरी कार्बन कितने हैं। जितने सेकेंडरी कार्बन होंगे फिर उसके हिसाब से ये देखा जाएगा कि उस कार्बन एटम के साथ कितने हाइड्रोजन एटम, हाइड्रोजन एटम्स अटैच्ड हैं। तो सेकेंडरी कार्बन के साथ जितने हाइड्रोजन अटैच होंगे वो कहलाएंगे सेकेंडरी हाइड्रोजन। सबसे पहले इसका स्ट्रक्चर बना लेते हैं। टू थ्री डाईमिथाइल ब्यूटेन के अंदर चार कार्बन सबसे पहले आप ड्रॉ कर लीजिए। अब यहाँ पर सबसे पहले carbon two three dimethyl butane लिखा हुआ तो one two three four, second position पर आएगा एक मिथाइल और थर्ड पोजीशन पर एक और मिथाइल ग्रुप अटैच हो जाएगा। इसके बाद आप ये करिए कि वैलेंसीज कंप्लीट कर लीजिए। यहाँ पर आ जाएंगे तीन हाइड्रोजन, यहाँ पर एक हाइड्रोजन आएगा, यहाँ पर एक हाइड्रोजन आएगा और यहाँ पर तीन हाइड्रोजन आएंगे। अब आप यहाँ पर ये मालूम करें कि सेकेंडरी कार्बन कितने हैं। तो सबसे पहले सेकेंडरी कार्बन मालूम करने के लिए ये देखें कि कौन सा कार्बन एटम सराउंडिंग में दो कैटेनेटेड कार्बन कार्बन एटम के साथ अटैच्ड है। तो देखें अगर इस वाले कार्बन की बात करें, ये वाला कार्बन सराउंडिंग में सिर्फ एक कार्बन एटम के साथ अटैच है, तो ये वाला कार्बन कहलाएगा प्राइमरी कार्बन। अगर इस कार्बन की बात करेंगे तो ये कार्बन सराउंडिंग में तीन कार्बन एटम के साथ अटैच है, इसीलिए ये वाला कार्बन कहलाएगा टर्शरी कार्बन। और अगर हम बात करें इस कार्बन एटम की, तो ये कार्बन एटम भी सराउंडिंग में तीन कार्बन एटम के साथ अटैच्ड है, तो ये वाला कार्बन भी कहलाएगा टर्शरी कार्बन एटम। अभी तक कोई सेकेंडरी कार्बन मिला नहीं है हमें। अब देखें इस वाले कार्बन एटम की बात करेंगे तो ये वाला कार्बन एटम सराउंडिंग में सिर्फ एक कार्बन एटम के साथ डायरेक्टली अटैच्ड है, तो ये वाला कार्बन एटम कहलाएगा प्राइमरी कार्बन एटम। ये वाला कार्बन एटम भी प्राइमरी है और ये वाला कार्बन एटम भी प्राइमरी है, यानी कि एक भी सेकेंडरी कार्बन हमें यहाँ पर मिला ही नहीं। जब कोई भी सेकेंडरी कार्बन है ही नहीं तो सेकेंडरी हाइड्रोजन भी नहीं होगा, तो हमारा सही आंसर हो जाएगा नन ऑफ दीज, कोई भी आंसर ठीक नहीं है। अब आगे बढ़ते हैं एमसी, एमसीक्यू नंबर 19 के ऊपर।
तो एमसीक्यू नंबर 19 के अंदर हमसे कहा जा रहा है नॉन पोलर सॉल्वेंट इज, इसमें कौन सा नॉन पोलर सॉल्वेंट है? तो देखिए एस एन वन जो होता है वो पोलर सॉल्वेंट रखता है और एस एन टू जो होता है वो रखता है नॉन पोलर सॉल्वेंट। अगर ई वन की बात करें तो ई वन के अंदर भी पोलर सॉल्वेंट होता है और अगर ई टू होता तो ई टू के, के, के अंदर होता नॉन पोलर सॉल्वेंट। यहाँ पे हमारे पास ऑप्शंस के अंदर ई टू मौजूद ही नहीं है, तो इसीलिए हमारा सही आंसर हो जाएगा S N two. S N two reaction के अंदर नॉन पोलर सॉल्वेंट्स होते हैं, तो S N two is the right answer. आइए आगे बढ़ते हैं एमसीक्यू नंबर ट्वेंटी पे। तो एमसीक्यू नंबर ट्वेंटी के अंदर हमसे कहा जा रहा है C five H ten is the molecular formula of. C five H ten इसमें से किस चीज़ का मॉलिक्यूलर फार्मूला है? साइक्लोपेंटेन का, साइक्लोहेक्सेन का, या पेंटीन का, या बोथ ए एंड सी। देखिए सबसे पहले रॉन्ग ऑप्शन को एलिमिनेट करें। सी फाइव मतलब पाँच कार्बन, अब पाँच कार्बन है तो साइक्लोहेक्सेन तो नहीं हो सकता, ऑप्शन बी कंप्लीटली गलत आंसर है। अगर बात करते हैं ऑप्शन ए की या ऑप्शन सी की, तो देखिए पेंटीन बिलोंग करता है अल्कीन फैमिली से और साइक्लोपेंटेन बिलोंग करता है साइक्लो अल्केन से। साइक्लो अल्केन्स का जनरल फॉर्मूला होता है C N H two N और यही जनरल फॉर्मूला होता है अल्कीन का, यानी दोनों का जनरल फॉर्मूला सेम होता है। तो इसीलिए अगर पाँच कार्बन है तो उसके डबल हाइड्रोजन हो जाएंगे दस, और ये फॉर्मूला दोनों के लिए वैलिड हो जाएगा। सी फाइव एच टेन वाला फॉर्मूला दोनों के लिए वैलिड होगा, सी फाइव साइक्लोपेंटेन के लिए भी और पेंटीन के लिए भी। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा बोथ ए एंड सी। आगे बढ़ते हैं एमसीक्यू नंबर ट्वेंटी वन के ऊपर। तो एमसीक्यू नंबर ट्वेंटी वन के अंदर हमसे कहा जा रहा है property depends, the property depends upon the number of solid particles in a solution. वो प्रॉपर्टी जो कि सोल्यूशन में सॉलिड पार्टिकल्स के नंबर के ऊपर डिपेंड करती है, वो प्रॉपर्टी क्या कहलाती है? तो ये प्रॉपर्टी कहलाती है कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सिर्फ डेफिनेशन थी है। आगे बढ़ते हैं एमसीक्यू नंबर ट्वेंटी टू के अंदर हमसे कहा जा रहा है long chain of carboxylic acid is called. Carboxylic acid की जो लॉन्ग चेन होती है इनको क्या कहा जाता है? इनको कहा जाता है फैटी एसिड्स। आइए आगे बढ़ते हैं ट्वेंटी थ्री के अंदर हमसे पूछा जा रहा है nitrogen molecule contains, nitrogen molecule में कितने सिग्मा बॉन्ड होते हैं और कितने पाई बॉन्ड होते हैं। अगर नाइट्रोजन मॉलिक्यूल की बात की जाए तो नाइट्रोजन और नाइट्रोजन के दरमियान में ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड होता है। अब पहला बॉन्ड हो जाएगा सिग्मा और बाकी दोनों बॉन्ड्स हो जाएंगे पाई। ये जो पहला बॉन्ड है ये सिग्मा होगा और बाकी जो दोनों बॉन्ड्स हैं ये कहलाएंगे पाई बॉन्ड्स। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा one sigma bond and two pi bonds. Option C is the right answer.
आइए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट एमसीक्यू पे। तो नेक्स्ट एमसीक्यू में हमसे कहा जा रहा है real gas obey ideal behaviour at. Real gas जो है वो आइडियल बिहेवियर को कब ओबे करती है? देखिए रियल गैस के अंदर, रियल गैस के अंदर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या फोर्स ऑफ रिपल्जन मौजूद हो सकती है जब गैसेस के मॉलिक्यूल्स एक दूसरे के करीब करीब आ जाएं। अगर गैसेस के मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से दूर दूर रहेंगे तो उनके दरमियान में कोई फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या कोई रिपल्जन नहीं होगी। रियल गैस में कोई force of attraction, no force of attraction और रिपल्जन, कोई फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या रिपल्जन नहीं होगी अगर मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से दूर दूर हों। If molecules are far away from each other, are far away from each other. और ये कब पॉसिबल है कि मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से दूर दूर आएँ? तो ये पॉसिबल है लो टेम्परेचर पे, सॉरी ये पॉसिबल है हाई टेम्परेचर पे और लो प्रेशर पे। हाई टेम्परेचर पे जब गैसेस के मॉलिक्यूल्स की काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी, हाई टेम्परेचर पे गैसेस के मॉलिक्यूल्स की काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी और जब काइनेटिक एनर्जी मॉलिक्यूल्स की बढ़ जाएगी तो ये एक दूसरे से दूर दूर मूव करेंगे। जब इनका साइज बढ़ जाएगा तो कोई मतलब एक दूसरे दूर दूर हो जाएंगे तो ज़्यादा वॉल्यूम कंटेन करेंगे, तो इनके दरमियान में कोई फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या रिपल्जन नहीं होगी। लो प्रेशर पे भी गैसेस के मॉलिक्यूल एक दूसरे से दूर दूर हो जाएंगे क्योंकि इनको कंप्रेस करने के लिए कोई चीज़ नहीं है। जब लो प्रेशर पे ये एक दूसरे से दूर दूर हो जाएंगे तो कोई फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या रिपल्जन इनके दरमियान में नहीं होगी, तो रियल गैस फिर आइडियल बिहेवियर को फॉलो करेगी हाई टेम्परेचर और लो प्रेशर के ऊपर। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा हाई टेम्परेचर और लो प्रेशर। हाई टेम्परेचर और लो प्रेशर हमारे पास गिवन है ऑप्शन बी के अंदर, low pressure and high temperature, it is the right answer. आगे बढ़ते हैं 25 पे। 25 के अंदर पूछा जा रहा है oxidation state of manganese in K M N O four. K M N O four के अंदर ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होगी? तो ज़रा चेक करते हैं। के एम एन ओ फोर पोटेशियम की ऑक्सीडेशन स्टेट हो गई प्लस वन, ऑक्सीजन की ऑक्सीडेशन स्टेट हम नॉर्मल स्टेट रखते हैं माइनस टू, और माइनस टू को फोर से मल्टीप्लाई कर लेते तो ये हो जाएगा माइनस एट। अब प्लस वन और माइनस एट का टोटल कर लेंगे तो ये हो जाएगा माइनस सेवन। इसका मतलब मैग्नीज पर थ्योरेटिकली चार्ज होना चाहिए प्लस सेवन, ताकि ओवरऑल कंपाउंड न्यूट्रल रहे, जो कि अभी ये न्यूट्रल नज़र आ रहा है, यानी कंपाउंड के ऊपर कोई चार्ज नहीं है। तो इसीलिए मैग्नीज के ऊपर जो ऑक्सीडेशन स्टेट होगी यहाँ पर हो जाएगी plus seven. MCQ number twenty six में हमसे पूछा जा रहा है valence shell electronic configuration of an element is three S two three P one. एक एलिमेंट है उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है three S two three P one, तो वैलेंसी क्या होगी जरा चेक करें। Three S two three P one है, अब इसका मतलब ये कि उसके थर्ड शेल में तीन इलेक्ट्रॉन है। अब लेट से अज्यूम कर लें कि न्यूक्लियस और न्यूक्लियस के पास तीन शेल्स हैं और थर्ड शेल में उसके पास हैं तीन इलेक्ट्रॉन।
अब ये तीन इलेक्ट्रॉन या तो ये शेयर कर सकता है या ये लॉस कर सकता है। लेट से एल्यूमिनियम ले लें तो एल्यूमिनियम के पास आउटर मोस्ट शेल में तीन इलेक्ट्रॉन होंगे, तो ये तीन इलेक्ट्रॉन लॉस कर सकता है क्योंकि ये पांच इलेक्ट्रॉन गेन नहीं कर सकता, ये छीन नहीं सकता पांच इलेक्ट्रॉन ऑक्टेट रूल को फॉलो करने के लिए। तो अब जब ये लॉस कर देगा या शेयर करेगा तो इलेक्ट्रोपॉजिटिव चार्ज शो करेगा या इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी का रद्द अमल शो करेगा। अब इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी की वजह से इसका जो ऑक्सीडेशन नंबर हो जाएगा वो हो जाएगा सीधा सीधा प्लस थ्री। आपको अगर ये बात मुश्किल लग रही हो तो आपने इस चीज़ को अपने ध्यान में रखना है कि हमने ए एल प्लस थ्री के आयंस बहुत ज़्यादा कॉमनली देखे हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। हमसे नेक्स्ट एम सी क्यू में, एम सी क्यू नंबर 27 में हमसे पूछा जा रहा है कि when ethanol reacts with sulphuric acid which one of the following product is obtained. जब इथेनॉल को सल्फ्यूरिक एसिड के साथ में रिएक्ट करवाया जाता है तो क्या चीज़ फॉर्म होती है। देखें, एक बात आप आसानी से याद कर सकते हैं कि इथेनॉल अल्कोहल से बिलोंग करता है। जब भी हम अल्कोहल की डिहाइड्रेशन करेंगे, और अल्कोहल की डिहाइड्रेशन कैसे होगी, जब हम सल्फ्यूरिक एसिड कैटलिस्ट के तौर पे या सॉल्वेंट के तौर पे एक्चुअली यूज़ करेंगे और टेम्परेचर रखेंगे 170 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास, तो सल्फ्यूरिक एसिड एक डिहाइड्रेटिंग एजेंट है, यानी कि वो वाटर मॉलिक्यूल को एब्जॉर्ब कर लेगा। जब पानी को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेगा तो अल्कोहल में से एक वाटर लॉस हो जाएगा और वो कन्वर्ट हो जाएगा अल्कीन के अंदर। अगर ये बात मुश्किल लग रही है तो आप इसको ऐसे समझ सकते हैं जैसे C two H five O H ethanol है और सल्फ्यूरिक एसिड के साथ में जब इसको रिएक्ट करवाया तो यहाँ से एक वाटर मॉलिक्यूल कम हो गया। अब एक वाटर मॉलिक्यूल कम हो जाएगा तो बन जाएगा एच टू ओ। जब यहाँ से दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन चला जाएगा तो यहाँ पर बच जाएंगे पाँच और एक छः हाइड्रोजन थे, अब बच जाएंगे चार हाइड्रोजन और कार्बन है दो, तो सी टू एच फोर बचेगा और C two H four ethene का फॉर्मूला है, यानी कि अल्कीन फॉर्म हुआ है, अल्काइन और अल्केन फॉर्म नहीं हुआ है। आइए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू में हमसे पूछा जा रहा है which one of the following following elements formed coloured compounds. इसमें कौन से एलिमेंट्स कलर्ड कंपाउंड फॉर्म करेंगे। देखिए कलर्ड कंपाउंड्स ना सिर्फ ट्रांजिशन एलिमेंट्स के कंपाउंड फॉर्म करते हैं। ट्रांजिशन एलिमेंट्स यानी कि जैसे copper, gold, silver, platinum, nickel, chromium वगैरह वगैरह वगैरह। अब ये डी ब्लॉक एलिमेंट्स हैं, ट्रांजिशन एलिमेंट्स हैं, ये सी एफ टी को यानी colour colour crystal field theory को फॉलो करते हैं। अब इनके जितने भी कंपाउंड्स होंगे वो सबके सब कलर्ड होंगे। इसके पीछे क्या रीज़न है वो आप जाके अपनी टेक्स्ट बुक में पढ़ सकते हैं। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे option B, transition elements. Alkene, halogens और ग्रुप वन ए, इनके कंपाउंड्स आमतौर पे कलरलेस होते हैं। आगे बढ़ते हैं एमसीक्यू नंबर 19 के ऊपर। तो एमसीक्यू नंबर 19 के अंदर हमसे पूछा जा रहा है molecular formula of vinegar is. Vinegar का मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या होता है? देखिए विनेगर कहते हैं सिरके को, यानी कि एसिटिक एसिड इसके अंदर शामिल होता है, यह हमारे घर के अंदर मौजूद होता है लाजमी तौर पे। और एसिटिक एसिड का फॉर्मूला होता है C H three C double O H. तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी।
नेक्स्ट एमसीक्यू के अंदर हमसे पूछा जा रहा है थर्टी के अंदर how many molecules of water in thirty six gram of H two O. Water के 36 ग्राम में कितने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स शामिल हैं? तो देखें बहुत आसान है, अगर वाटर की बात करें तो वाटर का मोलर मास सबसे पहले आप निकाल लें, वाटर का मोलर मास हो जाएगा 18। अब देखें नंबर ऑफ मोल्स निकालें, नंबर ऑफ मोल्स निकालने का फॉर्मूला होता है mass upon molar mass. Mass आपको गिवन है 36 और मोलर मास आपको गिवन है 18, तो ये क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ मोल्स आ जाएंगे हमारे पास 2। जब 2 मोल्स आ गए तो आपने इसको मल्टीप्लाई कर देना है एवोगाड्रोस नंबर से। तो एवोगाड्रो नंबर होता है 6.02 एक्सपोनेंशियल 23। जब आप नंबर, अ, 2 को मल्टीप्लाई कर देंगे 6.02 एक्सपोनेंशियल 23 से, कैलकुलेटर से आप ये चीज़ कर सकते हैं, तो हमारे पास सही आंसर आ जाएगा 1.204 एक्सपोनेंशियल 24। तो वो हमारा सही आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन ए। ऑप्शन ए के अंदर लिखा हुआ है 1.2 एक्सपोनेंशियल 24, ऑप्शन बी में 12 एक्सपोनेंशियल 24 लिखा हुआ है, इसलिए वो गलत ऑप्शन है। ऑप्शन सी में 1.2 एक्सपोनेंशियल 23 लिखा हुआ है, इसलिए वो भी गलत ऑप्शन है। और ऑप्शन डी के अंदर 6.02 एक्सपोनेंशियल 23 लिखा हुआ है, तो वो तो ऑलरेडी गलत है। आइए आगे बढ़ते हैं एमसीक्यू नंबर 31 के ऊपर। एमसीक्यू नंबर 31 में हमसे पूछा जा रहा है at equilibrium concentration of product and reactants are equal, या rate of forward and reverse reaction are equal, reaction ceases या रिएक्शन स्टॉप्ड। तो हमें पता है इक्विलिब्रियम स्टेट पे रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन और रेट ऑफ बैकवर्ड रिएक्शन ये बराबर होते हैं, तो इसलिए हमारा ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट एमसीक्यू में हमसे पूछा जा रहा है in 18 gram of glucose number of moles of carbon is, carbon के कितने मोल्स होंगे 18 ग्राम ऑफ ग्लूकोज में? तो आइए ज़रा चेक करते हैं। सबसे पहले ग्लूकोज का फॉर्मूला लिख लें। ग्लूकोज का फॉर्मूला होता है सी सिक्स, एक सेकेंड, ग्लूकोज का फॉर्मूला होता है सी सिक्स एच ट्वेल्व और ओ सिक्स। देखिए आप ये कर सकते हैं कि आपको मास गिवन है ग्लूकोज का, तो आप ग्लूकोज के नंबर ऑफ मोल्स निकाल लें। जितने नंबर ऑफ मोल्स ग्लूकोज के होंगे उतने ही number of moles carbon atoms के भी होंगे। अगर आपको कार्बन एटम का मास गिवन होता तो आप सिर्फ कार्बन एटम के मोलर मास से डिवाइड करते हैं और आपको कार्बन के मोल्स पता लग जाते हैं। लेकिन क्योंकि अभी पूरा ग्लूकोज का मास गिवन है तो आपको पूरे मोलर मास से डिवाइड करना पड़ेगा। मास गिवन है हमें 18 ग्राम, मोल्स निकालने का फॉर्मूला होता है number of moles equals to mass upon molar mass. जब आप C six H twelve O six का मोलर मास निकालेंगे तो ये हो जाएगा 180। तो number of moles equals to 18 divided by 180 करेंगे तो ये आंसर आ जाएगा 0.1 मोल्स। अब 0.1 मोल्स ग्लूकोज के हैं तो कार्बन एटम के भी 0.1 मोल्स हो जाएंगे। ये हमारा राइट आंसर है ऑप्शन ए। एमसीक्यू नंबर 33 के अंदर हमसे कहा जा रहा है general formula of amide is. Amide का जनरल फार्मूला क्या होता है? तो देखिए अमाइड का जनरल फार्मूला होता है कि सबसे पहले अल्काइल ग्रुप लगा होगा, अल्काइल ग्रुप के साथ कार्बन, कार्बन के साथ डबल बॉन्ड होगा ऑक्सीजन का, और फिर इस कार्बन के साथ N H two group attach होगा। अब अमाइन ग्रुप है एन एच टू और एन एच टू के साथ में जब सी डबल ओ ग्रुप आके अटैच हो जाएगा तो ये कहलाएगा अमाइड ग्रुप, यानी कि option A is the right answer.
आइए आगे बढ़ते हैं एमसीक्यू नंबर 34 के ऊपर। एमसीक्यू नंबर 34 के अंदर हमसे कहा जा रहा है polymer formed with two different monomers, वो पॉलीमर जो कि दो डिफरेंट मोनोमर्स से मिलकर बनता है वो पॉलीमर कौन सा है। सबसे पहला ऑप्शन है पीवीसी। पीवीसी का मतलब है पॉलीविनाइल क्लोराइड। ये पीवीसी पाइप जो हमारे घर के अंदर लगे होते हैं, ये उसके बा-, उसके बारे में बात हो रही है। और हम सबको पता है कि ये विनाइल क्लोराइड से मिलकर बनता है, विनाइल क्लोराइड की पॉलीमराइजेशन से, इसके नाम से ही जाहिर है। अब विनाइल क्लोराइड तो एक मोनोमर है, इसीलिए ऑप्शन ए गलत ऑप्शन हो जाएगा। अब पॉलीथाइलीन लिखा हुआ है, पॉलीथाइलीन भी इथीन से मिलकर बनता है, तो ये भी रॉन्ग ऑप्शन हो जाएगा। अगर हम बात करें स्टार्च की, तो स्टार्च ग्लूकोज से मिलकर बनता है सिर्फ, तो इसीलिए ये ऑप्शन डी भी गलत हो जाएगा। तो सही आंसर हमारे पास बचेगा ऑप्शन सी, नाइलॉन। आइए आगे बढ़ते हैं एमसीक्यू नंबर 35। नेक्स्ट एमसीक्यू में हमसे पूछा जा रहा है इन द हाइड्रोलिसिस, हाइड्रोलिसिस के प्रोसेस में पीएच कांस्टेंट रहती है, वाटर फॉर्म होता है, या पीएच चेंज हो जाती है, या वाटर एवापोरेट हो जाता है। देखिए हमें पता है हाइड्रोलिसिस के प्रोसेस में जब कोई भी कंपाउंड वाटर के साथ में रिएक्ट करता है तो वाटर की पीएच को चेंज कर देता है और कोई एसिडिक या बेसिक सोल्यूशन फॉर्म करता है, तो इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा पीएच चेंज। पीएच कांस्टेंट नहीं रहती, वाटर फॉर्म नहीं होता बल्कि वाटर के साथ में रिएक्ट करवाया जाता है, और वाटर एवापोरेट नहीं होता, अगेन वाटर के साथ में रिएक्ट करवाया जाता है। तो आइए आगे बढ़ते हैं। एमसीक्यू नंबर 36 में हमसे पूछा जा रहा है hydrocarbons, hydrocarbon compounds is oxidise to form. जो हाइड्रोकार्बन्स हैं अगर उनको ऑक्सीडाइज करवाया जाए तो वो किस चीज़ के अंदर कन्वर्ट होते हैं। यहाँ पे ऑक्सीडाइज से मुराद एक्चुअली उनका कंबशन रिएक्शन है कि जब उसको प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन के अंदर बर्न किया जाता है तो हाइड्रोकार्बन कंपाउंड्स आमतौर पे क्या चीज़ फॉर्म करते हैं, तो इसका सही आंसर है कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर। एमसीक्यू नंबर 37 के अंदर हमसे पूछा जा रहा है which one of the following molecule is linear. इसमें कौन सा मॉलिक्यूल लीनियर है। सबसे पहले है वाटर। देखिए वाटर की शेप क्या होती है, ऑक्सीजन के पास दो लोन पेयर होते हैं इलेक्ट्रॉन्स के, और उसने एक बॉन्ड बनाया हुआ था हाइड्रोजन से और दूसरा बॉन्ड भी हाइड्रोजन से बनाया हुआ था, दो बॉन्ड पेयर्स के साथ। तो इसकी शेप होती है एंगुलर, या जिसको हम बेंट भी कहते हैं, और अगर बेंट या एंगुलर गिवन ना हो ऑप्शन में तो ये, अ, कहलाएगा टेट्राहेड्रल शेप, क्योंकि चार एक्टिव सेट हैं इसके पास। अगर एच सी एन की बात करेंगे तो एच सी एन हमारा यहाँ पर सही आंसर भी है, क्योंकि हाइड्रोजन का पहले कार्बन के साथ में एक सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड होता है जिसको हम एक सिग्मा बॉन्ड बोलते हैं। उसके बाद कार्बन का नाइट्रोजन के साथ में ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड होता है, लेकिन क्योंकि यहाँ पर ये दोनों इलेक्ट्रॉन्स पाई बॉन्ड हैं, ये दोनों, अ, बॉन्ड्स जो हैं दोनों पाई बॉन्ड्स हैं, दो पाई बॉन्ड्स को हम नॉन एक्टिव सेट में शुमार करते हैं, तो ये हमारा, अ, जब शेप देंगे तो हम इसको काउंट नहीं करेंगे। तो होगा क्या कि हाइड्रोजन और कार्बन के दरमियान में, अब हाइड्रोजन और कार्बन, कार्बन के दरमियान में एक सिग्मा बॉन्ड और कार्बन और नाइट्रोजन के दरमियान में एक sigma bond, total active set हो गया दो, तो शेप हो जाएगी हमारे पास डायगोनल या डायगोनल को लीनियर भी कहा जाता है। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा एच सी एन। अगर हम सी टू एच फोर की बात करेंगे तो सी टू एच फोर के अंदर कार्बन और कार्बन के दरमियान में डबल कोवेलेंट बॉन्ड होता है, लेकिन इधर अगर यूनिट ज्योमेट्री की बात की जाएगी तो ये शेप होती है ट्राइगोनल, क्योंकि कार्बन के तीन कॉर्नर्स होते हैं। अगर एस ओ टू की बात करेंगे तो एस ओ टू का भी सेम इसी तरह से स्ट्रक्चर होता है कि सल्फर के पास दो लोन पेयर और फिर ऑक्सीजन के साथ में उसने दो बॉन्ड्स बनाए हुए होते हैं, इसीलिए उसकी शेप भी एंगुलर, बेंट या टेट्राहेड्रल कहलाई जाएगी। अब ये मैंने आपको शे-, अ, सारी शेप्स इसलिए बता दी क्योंकि इस एमसीक्यू के अंदर वेरिएशंस बहुत ज़्यादा आ सकती हैं। तो आइए आगे बढ़ते हैं। एमसीक्यू नंबर 38 के अंदर पूछते हैं dipole moment of C L two molecule is. Chlorine molecule के अंदर डायपोल मोमेंट कितनी होगी? देखिए क्लोरीन और क्लोरीन सिमिलर एटम्स के दरमियान में कोवेलेंट बॉन्ड बन रहा है। जब सिम-, सिमिलर एटम्स के दरमियान में कोवेलेंट बॉन्ड होगा तो ये कहलाएगा नॉन पोलर कोवेलेंट बॉन्ड। अगर नॉन पोलर कोवेलेंट बॉन्ड है तो पोलैरिटी यहाँ पर हो जाएगी ज़ीरो। अगर पोलैरिटी ज़ीरो है तो डायपोल मोमेंट यहाँ पर मौजूद नहीं होगी। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। एमसीक्यू नंबर 39 के अंदर हमसे पूछा जा रहा है N A H C O three is called as. N A H C O three क्या चीज़ कहलाती है? N A H C O three क्या कहलाता है? तो N A H, N A H C O three formula है बेकिंग सोडा का। अगर सोडा ऐश की बात करेंगे तो सोडा ऐश का फॉर्मूला होता है N A two C O three, caustic soda का फॉर्मूला होता है एन ए ओ एच और वॉशिंग सोडा का फॉर्मूला होता है N A two C O three dot ten H two O. तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन ए। आइए आगे बढ़ते हैं। एमसीक्यू नंबर 40 के अंदर हमसे पूछा जा रहा है nitrogen fertiliser used. Nitrogen fertiliser किस लिए यूज़ की जाती है? तो देखिए नाइट्रोजन फर्टिलाइजर इनमें से फैट्स बनाने के लिए या लिपिड्स बनाने के लिए या प्रोटीन्स बनाने के लिए, कार्बोहाइड्रेट्स फॉर्म करने के लिए यूज़ की जाती है, ये पूछा जा रहा है। आप सिर्फ ये देख लें कि इन सारे कंपाउंड्स में नाइट्रोजन किसके अंदर शामिल होता है। नाइट्रोजन शामिल होता है अमाइनो एसिड्स में और अमाइनो एसिड से मिलकर बनते हैं प्रोटीन। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा प्रोटीन। अगर कार्बोहाइड्रेट की बात करेंगे तो कार्बोहाइड्रेट के अंदर कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन होते हैं और सेम इसी तरह से आप फैट्स और लिपिड्स के अंदर देखेंगे तो उसके अंदर भी नाइट्रोजन शामिल नहीं होगा। सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे प्रोटीन। आइए आगे बढ़ते हैं एमसीक्यू नंबर 41 के ऊपर। तो एमसीक्यू नंबर 41 के अंदर हमसे पूछा जा रहा है what is the volume of 1 mole of a gas at 1 atmospheric and 273 kelvin. Standard conditions given है, स्टैंडर्ड प्रेशर है और स्टैंडर्ड टेम्परेचर भी है और हमें मास गिवन है 1 ग्राम मोल, यानी कि ये मोल्स भी हमें स्टैंडर्ड कंडीशंस में गिवन है। एक मोल की बात की जा रही है तो वॉल्यूम भी हम स्टैंडर्ड ले लेंगे, कोई कैलकुलेशन की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ आप एक सेकंड में इसका आंसर बता द-, बता सकते हैं। यहाँ पे वॉल्यूम जो हो जाएगा वो हो जाएगा 22.4 डेसीमीटर क्यूब, जो कि मोलर वॉल्यूम होता है स्टैंडर्ड कंडीशंस के ऊपर। अब 22.4 डेसीमीटर क्यूब भी लिखा हो सकता है या 22.4 लीटर्स भी लिखा हो सकता है, दोनों एक ही बात है। तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर है।
आइए आगे बढ़ते हैं। एमसीक्यू नंबर फोर्टी टू के अंदर हमसे पूछा जा रहा है when 50 centimeter cube of hydrogen reacts with 10 centimeter cube of oxygen at 293 Kelvin and standard uh, pressure at standard pressure total volume of mixture। अब यहाँ पर पूछा जा रहा है कि हाइड्रोजन गैस के हाइड्रोजन गैस का वॉल्यूम है 50 सेंटीमीटर क्यूब और ऑक्सीजन गैस का वॉल्यूम है 10 सेंटीमीटर क्यूब, तो टोटल वॉल्यूम मिक्सचर का क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, कम हो जाएगा या रिमेन सेम बराबर रहेगा। देखें गैसेस का अपना कोई वॉल्यूम नहीं होता। हाइड्रोजन गैस का वॉल्यूम बता रहे हैं 50 सेंटीमीटर क्यूब, लेकिन ये हाइड्रोजन गैस का वॉल्यूम नहीं है बल्कि ये कंटेनर का वॉल्यूम है। सिमिलरली ऑक्सीजन गैस का भी 10 सेंटीमीटर क्यूब उसका अपना वॉल्यूम नहीं है बल्कि उस कंटेनर का वॉल्यूम है जिस कंटेनर के अंदर ऑक्सीजन गैस को रखा गया। अगर दोनों को एक कंटेनर के अंदर लेकर आ लेकर आ जाएंगे तो होगा क्या कि 10 सेंटीमीटर क्यूब ऑक्सीजन गैस की और 50 सेंटीमीटर क्यूब लेट से हाइड्रोजन गैस की, इसको एक बड़े कंटेनर के अंदर रखा, उतने ही कंटेनर के अंदर रखा कि 50 सेंटीमीटर क्यूब का कंटेनर है लेट से, तो इस कंटेनर के अंदर दोनों गैसेस आ भी जाएंगी और दोनों गैसेस रिएक्ट भी कर लेंगी। लेकिन एक मसला यह है कि हाइड्रोजन गैस हाइड्रोजन गैस और ऑक्सीजन गैस अगर ये दोनों गैसेस की ही फॉर्म में रहते हैं तो वॉल्यूम सेम रहता, वॉल्यूम चेंज नहीं होता, यानी कि 50 सेंटीमीटर क्यूब वॉल्यूम हमारा राइट आंसर होता। बस यहाँ पर आपको एक फ़र्क ये बताना है कि नॉन रिएक्टिंग गैसेस में और रिएक्टिंग गैसेस में एक डिफरेंस क्या होता है। नॉन रिएक्टिंग गैसेस में अगर लेट से 50 सेंटीमीटर क्यूब हाइड्रोजन गैस है और 10 सेंटीमीटर क्यूब ऑक्सीजन गैस है तो कंटेनर का वॉल्यूम फिर भी 50 सेंटीमीटर क्यूब ही रहता, चेंज नहीं होता। लेकिन अगर ये लोग रिएक्ट कर जाएंगे 50 सेंटीमीटर क्यूब हाइड्रोजन का और 10 सेंटीमीटर क्यूब ऑक्सीजन का, तो ये रिएक्ट करके बना लेंगे वाटर। अब वाटर के अंदर क्या होता है कि वॉल्यूम कम हो जाता है, लिक्विड शेप के अंदर जब चले जाएगा हाइड्रोजन गैस और ऑक्सीजन गैस जब लिक्विड शेप के अंदर चली जाएंगी तो वॉल्यूम कंटेनर का कम एक्वायर करेंगी, तो हमारा सही आंसर हो जाएगा कि वॉल्यूम विल बी रिड्यूस्ड। आइए आगे बढ़ते हैं। एमसीक्यू नंबर एमसीक्यू नंबर 43 में हमसे पूछा जा रहा है four moles of SO2 are oxidized to SO3, how many moles of oxygen are required. SO2 के चार मोल्स को कन्वर्ट किया जा रहा है SO3 के अंदर, तो कितने मोल्स ऑक्सीजन गैस के रिक्वायर्ड होंगे? तो ज़रा चेक करते हैं। Four SO2 plus oxygen gas इसको रिएक्ट करवाया तो ये कन्वर्ट हो रहा है फोर SO3 में। कुछ भी नहीं करना आपको, सिर्फ और सिर्फ इक्वेशन को बैलेंस कर लेना है। सल्फर चार है, यहाँ पे भी सल्फर चार है। अगर ऑक्सीजन की बात करेंगे तो ऑक्सीजन यहाँ पर हो जाएंगे फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, जबकि यहाँ पर ऑक्सीजन कितने हैं फोर टू ज़ा एट। अब यहाँ पर ओ टू लिखा हुआ है, आपको किसी तरह से इसको एट प्लस फोर करके ट्वेल्व कर लेना है। तो आपने यहाँ पे टू ऑक्सीजन गैस के मोल्स ले लिए ताकि टू ओ टू मिलकर फोर ऑक्सीजन बन जाएंगे। तो सही आंसर हो जाएगा कि ऑक्सीजन गैस के टू मोल्स रिक्वायर्ड हैं। Option A is the right answer.
आइए बढ़ते हैं एमसीक्यू नंबर 44 के ऊपर। एमसीक्यू नंबर 44 में हमसे कहा जा रहा है a catalyst increases the rate of reaction by, एक कैटलिस्ट रेट ऑफ रिएक्शन को इंक्रीज करता है कैसे? कैटलिस्ट क्या करता है, रेट ऑफ रिएक्शन को बढ़ाने के लिए एक्टिवेशन एनर्जी को कम कर देता है। तो सही आंसर हो जाएगा option A, decreasing the activation energy. MCQ number 45 के अंदर हमसे पूछा जा रहा है for complete oxidation 1 mole of organic compound requires 3 mole of oxygen gas, what could be the formula of the compound. Compound का फॉर्मूला हमें बताना है। अगर उस कंपाउंड के एक मोल को रिक्वायर्ड है 3 मोल्स ऑक्सीजन गैस के, ठीक है, ऑक्सीजन गैस के 3 मोल्स रिक्वायर्ड है और आगे जाके, अ, वो कन्वर्ट हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड के अंदर और वाटर वेपर्स के अंदर। अब ज़रा देखें 3 मोल्स ऑक्सीजन गैस के रिक्वायर्ड हैं तो थ्री ओ टू हमने यहाँ पर लिख लिया। अब देखते हैं वो कौन सा कंपाउंड है जिसके अंदर, अ, जिसका एक मोल, अ, एक मोल ऑर्गेनिक कंपाउंड का वो रिक्वायर, उसको रिक्वायर्ड है 3 मोल्स ऑफ ऑक्सीजन गैस। तो एक मोल कैसे बनेगा ज़रा चेक करते हैं। देखिए अगर हम C, C H three, C H two और ओ एच रखते हैं तो इसी में शायद हमारा आंसर आ जाएगा। कार्बन की तादाद है यहाँ पर 2, हाइड्रोजन की तादाद है यहाँ पर 3 और एक, 3 और 2 5, 5 और 1 6, कार्बन 2, हाइड्रोजन 6 और ऑक्सीजन है यहाँ पर 1 और ये वाले 3 ऑक्सीजन मिलके हो जाएंगे 7, ऑक्सीजन है 7। यहाँ पर इक्वेशन को जस्ट बैलेंस कर लें, क्या बैलेंस हो सकती है? देखिए यहाँ पर 6 हाइड्रोजन है तो हमें यहाँ पे करना पड़ेगा थ्री एच टू ओ और कार्बन 2 है तो हमें यहाँ पे करना पड़ेगा टू सी ओ टू। देखिए कार्बन 2 पूरे हो गए यहाँ पर, ऑक्सीजन कितने हैं टू टू ज़ा फोर, चार ऑक्सीजन और ये वाला ऑक्सीजन 3, तो 4 ऑक्सीजन प्लस 3 ऑक्सीजन कितने हो जाएंगे 7 ऑक्सीजन। ये भी बैलेंस हो रहा है, ये भी बैलेंस हो रहा है और हाइड्रोजन है 6, तो थ्री एच टू ये हो जाएगा 6 हाइड्रोजन। तो देखिए हर तरह से ये पूरी इक्वेशन बैलेंस हो रही है, तो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगर आप ऑप्शन बी को, ऑप्शन सी को या ऑप्शन डी को ट्राई करने की कोशिश करेंगे तो इसमें आपकी इक्वेशन किसी भी तरीके से बैलेंस नहीं हो पाएगी। तो इसी तरह से आपने इक्वेशन को बैलेंस करके चेक कर लेना है। हम आगे बढ़ेंगे एमसीक्यू नंबर 46 के ऊपर। एमसीक्यू नंबर 46 के अंदर हमसे पूछा जा रहा है for, uh, ammonia gas can be obtained by heating an ammonium salt with. Ammonia gas को आपने किस चीज़ के साथ में रिएक्ट, अ, अमोनिया गैस को हमने हासिल करना है कि हम अमोनियम सॉल्ट को किस चीज़ के साथ में हीट करें कि हमें अमोनिया गैस मिल जाए। मुश्किल हो गया शायद। हम एक काम करते हैं, अमोनियम सॉल्ट को हमने ऐसी कौन सी चीज़ के साथ में रिएक्ट करवाएं कि अमोनिया गैस फॉर्म हो जाए, ये पूछा जा रहा है। तो आइए ज़रा चेक करते हैं। अमोनियम सॉल्ट, सबसे कॉमन जो अमोनियम सॉल्ट है वो है अमोनियम क्लोराइड एन एच फोर सी एल। तो एन एच फोर सी एल को आप एसिड के साथ में भी रिएक्ट करवा के दे सकते हैं, देख सकते हैं, एच सी एल के साथ में, अल्कली यानी किसी बेस के साथ में, एन ए ओ एच के साथ में भी रिएक्ट करवा के चेक कर सकते हैं, ऑक्सीडाइजिंग या रिड्यूसिंग एजेंट के साथ में भी चेक करवा के देख सकते हैं। लेकिन आप पहले ऑप्शन ए और ऑप्शन बी से ट्राई कर लें। मैं यहाँ पर डायरेक्टली ऑप्शन बी से ट्राई करके आपको समझा देता हूँ। देखिए सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ जब इसको रिएक्ट करवाते हैं तो हमारे पास अमोनिया गैस फॉर्म होती है। ये हमारा सही आंसर है ऑप्शन बी। कैसे वो आपको समझा देता हूँ। देखिए जब सोडियम ऑक्सीजन के साथ में रिएक्ट करेगा, सोडियम क्लोरीन के साथ में रिएक्ट करेगा तो बना लेगा एन ए सी एल।
अब OH बचा, यहाँ से एक हाइड्रोजन निकाल लीजिए, एक हाइड्रोजन जब OH के साथ में रिएक्ट कर लेगा तो बना लेगा H2O। अब यहाँ पे बचेगा एक नाइट्रोजन और तीन हाइड्रोजन, तो बन जाएगा अमोनिया गैस। अब अमोनिया गैस यहाँ पे फॉर्म हो जाएगी तो हमारा ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। आप फिर भी अमोनियम क्लोराइड को अगर आप HCl के साथ में रिएक्ट करवाएंगे तो आगे जाके क्या चीज़ फॉर्म होगी, ज़रा उसको देख लेते हैं। हमारे पास आगे जाके ये रिएक्शन ही नहीं होगा क्योंकि अमोनियम क्लोराइड भी एक एसिडिक सॉल्ट है और हाइड्रोक्लोरिक एसिड भी एक एसिड है, तो आगे जाके रिएक्शन प्रोसीड नहीं होगा। आइए आगे बढ़ते हैं एमसीक्यू नंबर 47 के ऊपर। एमसीक्यू नंबर 47 के अंदर हमसे कहा जा रहा है brass is an alloy of, brass इसमें से किस चीज़ का अलॉय है? तो हमें ब्रास के बारे में पता है कि ब्रास अलॉय होता है, आ, ब्रास अलॉय होता है कॉपर का और जिंक का। ब्रास अलॉय होता है कॉपर का और जिंक का, तो हमारा सही आंसर हो जाएगा copper and zinc, option C. जबकि ब्रोंज अलॉय होता है कॉपर का और टिन का। यहाँ पे अगर आपसे ब्रोंज के बारे में पूछ लिया जाता तो ब्रोंज अलॉय होता कॉपर का और टिन का, इसमें थोड़ी परसेंटेज एल्यूमिनियम की भी शामिल होती है। तो ब्रोंज के बारे में नहीं पूछा जा रहा। हम आगे बढ़ते हैं एमसीक्यू नंबर 48 के ऊपर। तो एमसीक्यू नंबर 48 के अंदर हमसे कहा गया है कि rain drops are spherical due to, जो बारिश के जो कतरे होते हैं वो गोल दायरे के अंदर होते हैं, यानी गोल गोल होते हैं, क्यों? तो रेन ड्रॉप्स जो होते हैं वो स्फेरिकल होते हैं सरफेस टेंशन की वजह से। सरफेस टेंशन क्या करता है कि वाटर मॉलिक्यूल्स का surface area, surface area reduce करने की कोशिश करता है inward molecular force of attraction के थ्रू। तो इसी वजह से जब वाटर मॉलिक्यूल्स अपना सरफेस एरिया रिड्यूस करते हैं तो वो गोल दायरे के अंदर कन्वर्ट हो जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, 49 के अंदर पूछा जा रहा है फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन सेम ग्रुप से बिलोंग करते हैं। अब ये सिमिलैरिटी शो करेंगे प्रॉपर्टीज के अंदर किस वजह से, तो इसका सही आंसर है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। जब इनकी वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन एक जैसी होगी तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सेम होने की वजह से केमिकल प्रॉपर्टीज भी एक जैसी शो, एक जैसी शो करेंगे। डेंसिटी इनकी एक जैसी नहीं हो सकती, उसकी वजह यह है कि डेंसिटी डिपेंड करती है मॉलिक्यूलर मास के ऊपर और सबका मोलर मास या एटॉमिक मास सेम नहीं है। सिमिलरली साइज भी इनका सेम नहीं है। बॉइलिंग पॉइंट भी डिपेंड, बॉइलिंग पॉइंट भी फिजिकल प्रॉपर्टी है और वो डिपेंड करता है एटॉमिक मास के ऊपर। अब एटॉमिक मास सबका सेम नहीं है तो इसीलिए सबकी फिजिकल प्रॉपर्टीज अलग-अलग होंगी। आइए आगे बढ़ते हैं एमसीक्यू नंबर 50 के ऊपर। एमसीक्यू नंबर 50 के नाम से कहा जा रहा है कि when any solid is changes to gas without melting the process is said to be. जब एक सॉलिड किसी, जब एक सॉलिड किसी गैसियस स्टेट के अंदर चेंज हो जाएगा और मेल्टिंग का प्रोसेस उसके अंदर नहीं होगा तो ये प्रोसेस क्या कहलाएगा? ये प्रोसेस कहलाता है सब्लिमेशन। सब्लिमेशन के अंदर सॉलिड डायरेक्टली गैस में कन्वर्ट हो जाता है। अगर सॉलिड कन्वर्ट हो लिक्विड में तो प्रोसेस कहलाएगा मेल्टिंग। आइए आगे बढ़ते हैं एमसीक्यू नंबर 51 के ऊपर।
एमसीक्यू नंबर 51 के अंदर हमसे कहा जा रहा है, 51 के अंदर हमसे कहा जा रहा है dipole moment of CO2 is zero. अगर डायपोल मोमेंट ज़ीरो है तो स्ट्रक्चर क्या होगा? देखें डायपोल मोमेंट को हम म्यू से शो करते हैं। अगर डायपोल मोमेंट ज़ीरो है तो इसकी दो वजूहात हो सकती हैं। पहली वजह यह है कि लीनियर स्ट्रक्चर है, या दूसरी वजह यह है कि सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर है। तीसरी वजह एक और भी हो सकती है, वो ये है कि नॉन पोलर हो। तो तीनों कंडीशंस की वजह से डायपोल मोमेंट ज़ीरो होती है। अब अगर उसके स्ट्रक्चर के बारे में बात कर रहे हैं तो स्ट्रक्चर हो जाएगा उसका लीनियर, सिमेट्रिकल भी स्ट्रक्चर आप लेकर आ सकते हैं, लेकिन सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर होता है जब उसको रोटेट किया जाए उसी के एक्सिस में तो कोई फ़र्क ना महसूस हो, जैसे कि सी एच फोर के अंदर ये सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर कहलाता है। ये लीनियर स्ट्रक्चर नहीं है लेकिन ये सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर है। जबकि अगर कार्बन डाइऑक्साइड की बात की जाएगी तो कार्बन डाइऑक्साइड के अंदर लीनियर स्ट्रक्चर होता है, तो इसीलिए इसकी डायपोल मोमेंट ज़ीरो है। आइए आगे बढ़ते हैं। 52 के नाम से कहा जा रहा है main constituent of petrol is. Petrol का मेन कॉन्स्टिट्यूएंट यानी पेट्रोल किन चीज़ों से सबसे ज़्यादा मिलकर बनता है, तो वो क्या चीज़ है? मीथेन, ब्यूटेन, हेक्सेन या ऑक्टेन। पेट्रोल जो होता है वो मिक्सचर होता है हेक्सेन का और हेप्टेन का, तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हेक्सेन। आइए आगे बढ़ते हैं 53 में। 53 का नाम से कहा जा रहा है in exothermic reaction heat is. Exothermic reaction के अंदर हीट एब्जॉर्ब होती है या रिलीज होती है, या taken in by the reaction यानी रिएक्शन के अंदर जाती है, या नन ऑफ दीज। तो इसका सही आंसर है रिलीज्ड। ये तो बहुत ही आसान एमसीक्यू था। आइए आगे बढ़ते हैं। एमसीक्यू नंबर 54 के अंदर हमसे पूछा जा रहा है which of the following is water gas. इसमें वाटर गैस क्या चीज़ है? तो वाटर गैस का फॉर्मूला होता है, वाटर गैस का, वाटर गैस मिक्सचर होती है कार्बन मोनोऑक्साइड का और हाइड्रोजन गैस का, तो सही आंसर हो जाएगा C O plus H two option B. MCQ number 55 के अंदर हमसे कहा जा रहा है what is amount of what, what is the amount required for 1 molar NaOH to prepare 1 litre of solution. Sodium hydroxide का कितना मास रिक्वायर्ड है अगर हमने सोडियम हाइड्रोक्साइड की मोलैरिटी 1 मोलर रखनी है और एक सोल्यूशन प्रिपेयर करना है जिस सोल्यूशन के अंदर सॉल्वेंट की तादाद हो 1 लीटर। ये बहुत आसान है, इसका सही आंसर हो जाएगा 40 ग्राम्स। इसको कैसे किया कि आप नंबर ऑफ मोल्स निकाल लीजिए। नंबर, नंबर ऑफ मोल्स निकालने का फॉर्मूला होता है मास अपॉन मोलर मास, क्योंकि देखिए मोलैरिटी 1 है, मोलैरिटी है हमारे पास 1 और वॉल्यूम भी 1 है, तो बहुत आसानी से आप इसके नंबर ऑफ मोल्स से इसको कैलकुलेट कर लें, मास जो निकलेगा एक मोल का वही यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। तो नंबर ऑफ मोल्स की जगह पे आपने रखा 1, मास की जगह पे आपने रखा, अ, एम और मोलर मास आपने सोडियम हाइड्रोक्साइड का रख लिया 40, तो हो जाएगा एम इक्वल्स टू 40 ग्राम।
Option A is the right answer. अब एमसीक्यू नंबर 56 पर बढ़ते हैं। तो एमसीक्यू नंबर 56 के अंदर कहा जा रहा है volume of gas is proportional to number of molecules present. जो गैस का वॉल्यूम होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है कि कितने मॉलिक्यूल्स, कितने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स उसके अंदर मौजूद हैं। तो इसका सही आंसर, ये किसकी स्टेटमेंट है? ये स्टेटमेंट है एवागाड्रोज लॉ की। देखिए एवागाड्रोज लॉ के अंदर वॉल्यूम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है नंबर ऑफ मोल्स के, नंबर ऑफ मोल्स के, या वॉल्यूम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स के, ये कहा गया है। जबकि चार्ल्स लॉ के अंदर कहा गया कि वॉल्यूम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है टेम्परेचर के, जो कि यहाँ पे पूछा नहीं गया है, और वॉल्यूम इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है प्रेशर के, ये कहा गया है बॉयल्स लॉ के अंदर। आगे आगे बढ़ते हैं। एमसीक्यू नंबर 57 के अंदर हमसे पूछा जा रहा है formula of xylene is. Xylene का फॉर्मूला क्या होता है? जाइलीन हमारे पास तीन टाइप के होते हैं, एक ऑर्थोजाइलीन, पैराजाइलीन और एक होता है मेटाजाइलीन। लेकिन फिर भी सबसे मोस्ट कॉमन होता है पैराजाइलीन, और इन सबके फॉर्मूला सेम है। इन सबके फॉर्मूलाज के अंदर क्या होता है कि सबसे पहले आप बेंजीन रिंग फॉर्म कर लें, बेंजीन रिंग के टॉप पर एक सी एच थ्री लगा लें, अगर पैराजाइलीन है तो नीचे भी एक सी एच थ्री लग जाएगा। अब टोटल कार्बन्स को काउंट कर लें तो हमारे पास कार्बन बेंजीन रिंग के हो गए छः, सिक्स कार्बन ये, और उसके बाद एक कार्बन टॉप पे लगा हुआ है, एक कार्बन नीचे बॉटम पे लगा हुआ है, तो टोटल कार्बन हो जाएंगे एट, सी एट। सी एट वाला कौन सा ऑप्शन है इसके अंदर? यहाँ पर कोई सी एट वाला ऑप्शन नहीं नजर आ रहा, लेकिन अगर आप इस ऑप्शन के अंदर देखेंगे तो इस ऑप्शन के अंदर लिखा हुआ है सी सिक्स एच फोर और साथ में सी एच थ्री ट्वाइस। इसका मतलब यही है कि हमारे पास कार्बन दो तो ये हो गए और फिर छः कार्बन ये हो गए, यानी कि टोटल आठ कार्बन। तो यही हमारा सही आंसर होगा, बाकी कहीं पर भी आपको आठ कार्बन नहीं दिख रहा है। यहाँ पे सी सिक्स एच सिक्स यानी बेंजीन का फॉर्मूला भी गलत, नाइट्रोबेंजीन का फॉर्मूला ही है और ये भी गलत, और ये फॉर्मूला है फिनॉल का, फिनॉल का फॉर्मूला भी यहाँ पे गलत लिखा हुआ है। नाइट्रोबेंजीन का फॉर्मूला है C six H five N O two. तो ये तीनों ऑप्शंस गलत हैं। एमसीक्यू नंबर 58 के अंदर हमसे कहा जा रहा है the lowest energy level which of which of electron can have, कि लोएस्ट एनर्जी शेल जो कि एक इलेक्ट्रॉन के पास हो सकता है या इलेक्ट्रॉन सबसे लोएस्ट एनर्जी शेल के अंदर हो सकता है, वो लोएस्ट एनर्जी शेल कौन सा है? इसका सही आंसर है के शेल। न्यूक्लियस के सबसे करीब के शेल होता है और जितना न्यूक्लियस के करीब होगा उत-, उतनी उसकी एनर्जी कम होगी। फिर उसके बाद जो न्यूक्लियस से दूर होता जाएगा उस शेल की एनर्जी बढ़ती चली जाएगी। तो K shell is the right answer. अब आइए बढ़ते हैं एमसीक्यू नंबर 59 के ऊपर। एमसीक्यू नंबर 59 के अंदर पूछा जा रहा है कि सल्फ्यूरिक एसिड का सोल्यूशन है, उसके अंदर 80% बाय वेट सल्फ्यूरिक एसिड है और इसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी है 1.73। अब उसकी नॉर्मेलिटी पूछी जा रही है, तो इसकी नॉर्मेलिटी क्या होगी ये हमें बताना है। नॉर्मेलिटी निकालने का सही आंसर होगा यहाँ पे, नॉर्मेलिटी निकालने का यहाँ पे फॉर्मूला होता है, सबसे पहले आप परसेंटेज को मल्टीप्लाई कर दें स्पेसिफिक ग्रेविटी से और फिर आप उसको मल्टीप्लाई कर दें 10 से और डिवाइड कर दें ग्राम इक्विवेलेंट वेट के साथ। तो देखिए सल्फ्यूरिक एसिड के अंदर ग्राम इक्विवेलेंट वेट कैसे निकालते हैं ये समझ लीजिए। सल्फ्यूरिक एसिड का मास होगा, मोलर मास होगा 98, लेकिन सल्फ्यूरिक एसिड के अंदर H प्लस आइंस की तादाद है दो, तो टू एच प्लस आइंस इसके अंदर शामिल है तो इसकी एसिडिटी टू हो गई। अब अगर इसकी एसिडिटी टू हो गई तो 98 को टू से डिवाइड कर देंगे, ये बन जाएगा 49, तो इसका ग्राम इक्विवेलेंट वेट हो जाएगा 49। अब यहाँ पे आपने परसेंटेज को टॉप पर रख लेना है, परसेंटेज को टॉप पे रखेंगे तो ये हो जाएगा 80% मल्टीप्लाई बाय स्पेसिफिक ग्रेविटी 1.73 और मल्टीप्लाई कर दें इसको 10 से। अब आप इस फ्रैक्शन को सिंपली सॉल्व करेंगे कैलकुलेटर में रखें तो आपका सही आंसर आ जाएगा। सही आंसर क्या है हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। आगे आगे बढ़ते हैं एमसीक्यू नंबर 60 के ऊपर। एमसीक्यू नंबर 60 के अंदर पूछा जा रहा है gamma rays have, gamma rays का क्या, गैमा रेज के बारे में कौन सी बात ठीक है? जीरो मास पॉजिटिव चार्ज या जीरो मास जीरो चार्ज या जीरो मास नेगेटिव चार्ज। तो गैमा रेज का सही आंसर हो जाएगा, गैमा रेज के पास कोई मास नहीं होता और गैमा रेज के पास कोई चार्ज भी नहीं होता, तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। एमसीक्यू नंबर 61 के अंदर हमसे कहा गया है cathode rays confirm the presence of particles of an atom. Cathode rays कौन से पार्टिकल्स को कंफर्म करती हैं? तो कैथोड रेज के ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है, कैथोड रेज कंफर्म करती हैं इलेक्ट्रॉन्स को। 62 पर बढ़ते हैं। 62 के अंदर हमसे कहा जा रहा है which of the following equation is used for the conversion of mass into energy. कौन सी इक्वेशन यूज की जाती है मास को एनर्जी में कन्वर्ट करने के लिए? तो इसका आंसर है E equals to M C square. ये तो बहुत फेमस इक्वेशन है। एमसीक्यू नंबर 63 के अंदर हमसे पूछा जा रहा है gamma rays emitted in the form of, gamma rays किस फॉर्म में इमिट होते हैं? तो गैमा रेज इमिट होती है न्यूट्रॉन्स की फॉर्म में। एक्चुअली ये सही आंसर नहीं है, बात ये कि न्यूट्रॉन्स इमिट होते हैं गैमा रेज की फॉर्म के अंदर, लेकिन दोनों सिमिलर हैं क्योंकि न्यूट्रॉन्स के ऊपर भी कोई चार्ज नहीं है, जीरो चार्ज, और गैमा रेज के ऊपर भी कोई चार्ज नहीं है, जीरो चार्ज, तो दोनों एक दूसरे रिजेम्बलेंस की वजह से टिक किए जा सकते हैं। कॉन्सेप्चुअली यह है कि न्यूट्रॉन्स गैमा रेज की फॉर्म में एमिट होते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। एमसीक्यू नंबर फोर्टी सिक्सटी फोर के अंदर हमसे कहा गया है amino acids are essential source of protein in the body, which of the following can not be a source of dash. Amino acid जो होते हैं वो प्रोटीन्स की एसेंशियल सोर्स है। अब इसमें कौन सी सोर्स अमाइनो एसिड की नहीं हो सकती? Which of the following can not be a source of amino acids. देखिए शुगर जो है ना कंप्लीटली कार्बोहाइड्रेट्स हैं, शुगर के अंदर अमाइनो एसिड्स या शुगर के अंदर प्रोटीन शामिल नहीं होते, तो हमारा सही आंसर हो जाएगा शुगर। अगर मीट की बात करेंगे तो मीट के अंदर भी प्रोटीन शामिल होते हैं, बीन्स के अंदर भी प्रोटीन शामिल होते हैं और दूध के अंदर भी प्रोटीन शामिल होते हैं। इन तीनों चीज़ों के अंदर प्रोटीन शामिल हैं तो इसका मतलब तीनों के अंदर अमाइनो एसिड्स भी शामिल होंगे। शुगर के अंदर शुगर कार्बोहाइड्रेट्स हैं तो इसके अंदर प्रोटीन शामिल नहीं है तो अमाइनो एसिड्स भी नहीं होंगे। आइए आगे बढ़ते हैं एमसीक्यू नंबर 65 के ऊपर। तो एमसीक्यू नंबर 65 के अंदर हमसे कहा गया है फॉर्मूला ऑफ फ्रक्टोज। फ्रक्टोज और ग्लूकोज का फॉर्मूला, दोनों का फॉर्मूला सेम होता है, दोनों फंक्शनल ग्रुप आइसोमर्स हैं। तो हमें ग्लूकोज का फॉर्मूला तो याद है, ग्लूकोज का फॉर्मूला होता है C six H twelve O six.
तो फ्रक्टस, फ्रक्टोज का फॉर्मूला भी हो जाएगा C six H twelve O six. MCQ number sixty six के अंदर हमसे पूछा जा रहा है which of the following is the most active element. इसमें सबसे मोस्ट एक्टिव एलिमेंट कौन सा है? मोस्ट एक्टिव एलिमेंट वो होगा जिसकी इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी या इलेक्ट्रोनेगेटिविटी काफ़ी ज़्यादा हो। देखिए यहाँ पे फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज़्यादा है, तो इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज़्यादा होने की वजह से ये हमारा सही आंसर होगा। क्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी फ्लोरीन से कम है और ऑक्सीजन और कार्बन की भी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी फ्लोरीन से कम है। एमसीक्यू नंबर 66, 67 के अंदर हमसे कहा गया है which of the following compounds when dissolved in water will give a pH greater than 7। कौन सा कंपाउंड ऐसा है जब उसको वाटर के अंदर डिसॉल्व किया जाएगा तो उसकी पीएच 7 से ज़्यादा होगी। देखें अगर पीएच 7 से ज़्यादा होगी तो इसका मतलब वो कंपाउंड बेस होना चाहिए, क्योंकि बेस की जो पीएच होती है वो 7 से ज़्यादा होती है और 14 से कम होती है। 7 से ज़्यादा और 14 से कम, तो इसका मतलब बेस यहाँ पर हमारे पास पोटेशियम हाइड्रोक्साइड है के ओ एच, तो के ओ एच हमारा सही आंसर होगा। अगर मैं बात करूँ कैल्शियम कार्बोनेट की, तो कैल्शियम कार्बोनेट वाटर के साथ में रिएक्ट करके कैल्शियम हाइड्रोक्साइड फॉर्म करेगा और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड भी बेसिक सोल्यूशन ही होगा, लेकिन उसकी बेसिसिटी पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के मुकाबले में कम होती है। और अगर कार्बन डाइऑक्साइड की बात करें तो कार्बन डाइऑक्साइड वाटर के अंदर डिसॉल्व होकर कार्बोनिक एसिड बनाता है एच टू सी ओ थ्री, जो कि हमारे स्टमक के अंदर या कोल्ड ड्रिंक्स के अंदर शामिल होता है। बहरहाल ये एक एसिड है तो इसकी पीएच 7 से कम होगी, तो ये दोनों ऑप्शंस हमारे रॉन्ग ऑप्शंस हैं। एमसीक्यू नंबर 68 पर आते हैं। एमसीक्यू नंबर 68 में पूछ रहे हैं which particle in the nucleus has the same charge as charge of electron with opposite sign and having 1836 times mass of electron. वो पार्टिकल जो न्यूक्लियस के अंदर शामिल है, न्यूक्लियस के अंदर मौजूद है और उसका चार्ज और इलेक्ट्रॉन का चार्ज बराबर है, इसका मतलब कि इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन दोनों के चार्जेस बराबर होते हैं, तो दोनों के बारे में बात की जा रही है। अब उसका चार्ज इलेक्ट्रॉन के चार्ज के बराबर है, दोनों का चार्ज सेम है लेकिन साइन ऑपोजिट है, ऑब्वियसली पॉजिटिव और नेगेटिव, लेकिन उसका मास 1836 टाइम्स बराबर है मास ऑफ इलेक्ट्रॉन के। तो हमें पता है प्रोटॉन जो होता है वो हैवियर होता है इलेक्ट्रॉन से, proton is heavier than electron mass के अंदर। चार्ज सेम होता है, मास डिफरेंट होता है, मास जो होता है प्रोटॉन का ज़्यादा होता है, तो इसीलिए सही आंसर हो जाएगा हमारा प्रोटॉन। आपके जहन में पॉजिट्रॉन भी आ सकता है, तो देखिए पॉजिट्रॉन जो है वो इलेक्ट्रॉन का एंटी पार्टिकल है। एंटी पार्टिकल होने का मतलब ये है कि पॉजिट्रॉन और इलेक्ट्रॉन दोनों का चार्ज भी सेम होता है और दोनों का मास भी सेम होता है, इसीलिए यहाँ पर चार्ज तो सेम है लेकिन क्योंकि मास सेम नहीं है तो पॉजिट्रॉन हमारा सही आंसर नहीं हो सकता।
एमसीक्यू नंबर 69 पर चलते हैं। एमसीक्यू नंबर 69 के अंदर कहा गया है the substance which is liberated और deposited at the electrodes is directly proportional to the amount of electric current passed through pass during electrolysis. This is, देखिए ये तो सीधी सीधी स्टेटमेंट है, आप नाइन्थ क्लास के अंदर जाके इसको चैप्टर सेवन के अंदर पढ़ सकते हैं या सोल्यूशन एंड इलेक्ट्रोलाइट्स वाले चैप्टर के अंदर पढ़ सकते हैं, Faraday's first law of electrolysis की स्टेटमेंट है, सिर्फ स्टेटमेंट पढ़ेंगे आपको ये समझ आ जाएगा। आइए आगे बढ़ते हैं। सेवेंटी के अंदर फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रो-, ब्रोमीन और आयोडीन रिजेंबल करते हैं एक दूसरे से, किस वजह से? देखो फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन ये चारों बिलोंग करते हैं ग्रुप सेवन ए से, और ग्रुप सेवन ए का मतलब यह है कि इनके पास सेवन वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होंगे, इनकी वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बिल्कुल सिमिलर होगी, इसलिए सही आंसर हो जाएगा option B valence electron. Option A के अंदर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखा हुआ है, जस्ट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, तो चारों की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन डिफरेंट होती है, लेकिन अगर ऑप्शन में वैलेंस इलेक्ट्रॉन ना लिखा होता तो हमें मजबूरन इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पे टिक करना पड़ता है, क्योंकि वही फिर सही आंसर बनता। एटॉमिक साइज और रिएक्टिविटी ये दोनों गलत ऑप्शंस हैं। अब M C Q number 71 पर बढ़ते हैं। एमसीक्यू नंबर 71 के अंदर हमसे कहा गया है what is the required volume of 0.1 molar NaOH to neutralize 2 millilitre of 0.5 molar H2SO4। बोले हमारे पास दो सॉल्यूशंस हैं, एक है सल्फ्यूरिक एसिड का और एक है सोडियम हाइड्रोक्साइड का। जो सल्फ्यूरिक एसिड का सोल्यूशन है उसकी मोलैरिटी है 0.5 और सल्फ्यूरिक एसिड का वॉल्यूम है 2 एम एल। अब सोडियम हाइड्रोक्साइड की मोलैरिटी है 0.1 और इसका वॉल्यूम हमें फाइंड आउट करना है, तो इसका वॉल्यूम हमें फाइंड आउट करना है। फॉर्मूला बहुत सिंपल है, M one V one equals to M two V two करके सॉल्व कर सकते हैं। अब एम वन लेट से आपने 1 ले लिया सल्फ्यूरिक एसिड के लिए और 2 ले लिया आपने सोडियम हाइड्रोक्साइड के लिए, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा कि एम वन की जगह पर आएगा 0.5 और वॉल्यूम वी वन की जगह पर आएगा 2 एम एल। एम टू की जगह पर आपने सोडियम हाइड्रोक्साइड का वॉल्यूम लिखा, अ, की मोलैरिटी रखी 0.1 और इसका वॉल्यूम निकाला आपने वी टू। अब देखें आप इस फ्रैक्शन को कैलकुलेट करेंगे सीधा सीधा और आपके पास आंसर आ जाएगा। कमेंट सेक्शन में हमें इसका भी आंसर बताइए कि इसका क्या आंसर आया है। एमसीक्यू नंबर 72 पे बढ़ते हैं। एमसीक्यू नंबर 72 के अंदर सेम सवाल किया जा रहा है, what is the required volume of, हमें रिक्वायर्ड वॉल्यूम पूछा, पूछा जा रहा है। एन ए ओ एच की मोलैरिटी है 0.1 और वॉल्यूम हमें गिवन है एक और सोल्यूशन का, एक सेकेंड, हमसे पूछा जा रहा है what is the required volume of 0.1 M L N A O H to prepare 1000 M L of 0.01 molar solution. हमें रिक्वायर्ड वॉल्यूम पूछ रहे हैं सोडियम हाइड्रोक्साइड का ही। सोडियम हाइड्रोक्साइड की मोला-, अ, मोलैरिटी पहले बताई हुई कि 0.1 है और इसकी मोलैरिटी को मैंने यहाँ पे एम वन कर लिया और इसका वॉल्यूम कर लिया वी वन। ये वी वन हमें फाइंड आउट करना है। पहले इसी के बारे में बात कर रहे थे कि इसी का वॉल्यूम जब था we two thousand M L था और इसकी मोलैरिटी थी zero point zero one M L, zero point zero one M, तो उसके हिसाब से कंपेयर करके अब क्या वॉल्यूम होगा ये फाइंड आउट करना है। सेम फॉर्मूला लगेगा M one V one equals to M two V two, कोई चेंजिंग नहीं है इसके अंदर। एम वन की जगह पे आपने रखा zero point one, V one की जगह पे आपने रख लिया वी वन और एम टू की जगह पे आपने रख लिया ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन और वी टू की जगह पे आपने रख लिया थाउजेंड एम एल। अब दोबारा इस फ्रैक्शन को आप कैलकुलेट करें, इसका भी आंसर कमेंट सेक्शन के अंदर लाजमी बताइए। एमसीक्यू नंबर 73 के अंदर बढ़ते हैं तो एमसीक्यू नंबर 73 के अंदर कहा गया है R C double O H, R C double H किस चीज़ का जनरल फार्मूला है? तो R C double H general formula है कार्बोक्सिलिक एसिड का, क्योंकि C double H carboxylic acid से बिलोंग करते हैं। एमसीक्यू नंबर 74 के अंदर हमसे पूछा जा रहा है amino acid is not present in, amino acid इनमें से किस चीज़ के अंदर मौजूद नहीं होगा? तो इसका आंसर है शुगर, क्योंकि शुगर कार्बोहाइड्रेट्स हैं, इसको ऊपर डिस्कस किया जा चुका है। मिल्क में प्रोटीन होते हैं, मीट में प्रोटीन होते हैं और बीन्स में भी प्रोटीन होते हैं। अब इन तीनों चीज़ों के अंदर प्रोटीन है तो अमाइनो एसिड भी शामिल होंगे। शुगर के अंदर प्रोटीन्स नहीं होते हैं तो इसलिए इसके, इसलिए इसके अंदर अमाइनो एसिड्स भी नहीं होंगे। एमसीक्यू नंबर 75 पे बढ़ते हैं। एमसीक्यू नंबर 75 के अंदर कहा जा रहा है rate of reaction does not depends on, rate of reaction किस चीज़ पर डिपेंड नहीं करता? तो rate of reaction directly proportional होता है, rate of reaction directly proportional होता है कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट्स के। अब अगर ये रिएक्टेंट्स की कॉन्सेंट्रेशन के ऊपर डिपेंड कर रहा है तो ये रिएक्टेंट्स के स्ट्रक्चर के ऊपर भी डिपेंड करता है, क्योंकि कोल्यूजन के वक्त स्ट्रक्चर बड़ा मैटर करता है। और ये साथ ही साथ ये रिएक्टेंट्स के साइज के ऊपर भी डिपेंड करता है। अगर रिएक्टेंट्स का साइज छोटा है, उसका सरफेस एरिया ज़्यादा है, तो वो रिएक्टेंट जल्दी से रिएक्ट कर जाता है, और अगर रिएक्टेंट का साइज बड़ा है और उसका सरफेस एरिया कम है तो वो रिएक्टेंट देर से रिएक्ट करता है। अब सारी बातें रिएक्टेंट्स की हो रही हैं, ऑप्शन ए में भी रिएक्टेंट है, ऑप्शन बी में भी रिएक्टेंट है और ऑप्शन सी में भी रिएक्टेंट है। इसका मतलब रेट ऑफ रिएक्शन इन तीनों चीज़ों के ऊपर डिपेंड करेगा। लेकिन ऑप्शन डी के अंदर देखेंगे तो ऑप्शन डी के अंदर लिखा हुआ है कॉन्सेंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट्स, तो रेट ऑफ रिएक्शन प्रोडक्ट्स के ऊपर डिपेंड नहीं करता, यही हमारा सही आंसर है। 76 के अंदर हमसे पूछा जा रहा है pH of solution which contains 1 exponential minus three proton concentration is. हमें पीएच निकालनी है एक सोल्यूशन की, उस सोल्यूशन के अंदर प्रोटॉन्स की कॉन्सेंट्रेशन है 1 एक्सपोनेंशियल माइनस थ्री। देखें इसका पीएच निकालने का फॉर्मूला आप यूज कर सकते हैं, pH equals to minus log concentration of H plus ion. आपने यहाँ पे माइनस लॉग रखा और H plus आयन की जगह पे आपने जो मोलैरिटी थी वो पुट कर दी 1 एक्सपोनेंशियल माइनस थ्री, तो आपके पास सही आंसर आ जाएगा 3। लेकिन अब अगर इस एमसीक्यू का आप शॉर्ट ट्रिक से सॉल्व करें तो आप सिर्फ ध्यान रख लीजिए कि कोफिशिएंट 1 होना चाहिए, जैसे कि यहाँ पर है। अगर कोफिशिएंट 1 है तो सिर्फ पावर का साइन चेंज कर दीजिए, वही आपकी पीएच बन जाएगी। तो अगर यहाँ पर माइनस थ्री है तो ये बन जाएगा प्लस थ्री, ये हमारा सही आंसर हो जाएगा।
अब बात करते हैं 77 पे। 77 के अंदर पूछा जा रहा है sulphur dioxide is produced by the burning of. Sulphur sulphur dioxide इनमें से किस चीज़ को बर्न करने से प्रोड्यूस होता है? तो सल्फर डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होता है आयरन पायरेट को बर्न करने से। आयरन पायरेट का फॉर्मूला होता है F E two S, F E two S two O three. अब देखें ये जो आयरन पायरेट है, आयरन पायरेट को हमने यूज़ किया था कॉन्टैक्ट प्रोसेस के अंदर। अगर आप कॉन्टैक्ट प्रोसेस को जाके पढ़ेंगे जिसके अंदर हमने सल्फ्यूरिक एसिड को प्रोड्यूस किया था, तो उसके अंदर हमने पहले सल्फर डाइऑक्साइड गैस बनाई थी और फिर सल्फर डाइऑक्साइड गैस को कन्वर्ट किया था सल्फर ट्राइऑक्साइड के अंदर और फिर बाद में जाके ओलियम और सल्फ्यूरिक एसिड फॉर्म किया था। सही आंसर है ऑप्शन सी। आइए आगे बढ़ते हैं। एमसीक्यू नंबर 78 के अंदर कहा गया है which one has high heat of hydration. इनमें से हीट ऑफ हाइड्रेशन किसकी सबसे ज़्यादा होगी? तो हीट ऑफ हाइड्रेशन उसकी ज़्यादा होगी जिसका चार्ज बहुत ज़्यादा है। हीट ऑफ हाइड्रेशन को मैं एच ओ एच से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। चार्ज ज़्यादा होना चाहिए, चार्ज बहुत ज़्यादा होना चाहिए और साइज़ कम होना चाहिए। जितना साइज़ छोटा होगा और जितना चार्ज ज़्यादा होगा हीट ऑफ हाइड्रेशन हाइड्रेशन उतनी ज़्यादा होगी। अब देखिए यहाँ पे N A plus one, lithium plus one और क्लोरीन माइनस वन और एम जी प्लस टू लिखा हुआ है। तो देखिए क्लोरीन माइनस वन पे माइनस वन का चार्ज है जो कि काफ़ी कम है, तो ये रॉन्ग ऑप्शन। प्लस वन और प्लस वन पे भी चार्ज कम है, जबकि मैग्नीशियम पे प्लस टू का चार्ज है और ये प्लस टू का चार्ज बहुत ज़्यादा है, इसी वजह से इसकी हीट ऑफ हाइड्रेशन ज़्यादा होगी। आइए आगे बढ़ते हैं एमसीक्यू नंबर 79 पे कहा जा रहा है X plus one ion contain 18 electron 20 neutrons, what is mass number. देखिए मास नंबर निकालने का फॉर्मूला होता है number of proton plus number of neutrons. अब देखिए उसके पास 18 इलेक्ट्रॉन्स हैं और वो एक आयन है, एक्स प्लस वन का आयन है। एक्स प्लस वन के आयन का मतलब यह है कि उसने एक इलेक्ट्रॉन लॉस किया हुआ है। अब उसने एक इलेक्ट्रॉन लॉस किया हुआ है लेकिन प्रोटॉन थोड़ी ना लॉस किया। तो अगर आप टोटल इलेक्ट्रॉन्स चेक करेंगे तो टोटल इलेक्ट्रॉन्स हो जाएंगे 18 प्लस वन नाइनटीन, जो कि लॉस करने से पहले थे। अगर टोटल 19 इलेक्ट्रॉन्स थे इस एटम के पास तो उसके पास टोटल 19 प्रोटॉन्स भी होंगे। अब 19 प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स है कितने, 20, तो 19 प्लस 20 सही आंसर हो जाएगा 39, कि इसका मास नंबर हो जाएगा 39 और ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर है। आइए आगे बढ़ते हैं। एमसीक्यू नंबर 80 के अंदर हमसे कहा गया है in water oxygen orbitals are hybridized as. जो वाटर है उसके अंदर ऑक्सीजन ऑर्बिटल्स किस तरीके से अपने आप को हाइब्रिडाइज करता है, तो वाटर के अंदर एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन होती है। अब ये आप डायरेक्टली कैसे कर सकते हैं, क्योंकि आपको पता है कि वाटर का स्ट्रक्चर होता है टेट्राहेड्रल। अगर वाटर का स्ट्रक्चर टेट्राहेड्रल है तो इसके अंदर एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन होगी, क्योंकि एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन की वजह से ही टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर फॉर्म होता है।
बस हमें ये पता लग गया कि एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है तो सही आंसर को टिक करके आगे बढ़ जाएंगे। एमसीक्यू नंबर एटीन पे, एटी वन पे हमसे कहा जा रहा है oxidation number of manganese in K M N O four. K M N O four का के अंदर मैग्नीज का ऑक्सीडेशन नंबर क्या होगा? तो बहुत आसान है, पोटेशियम की जगह प्लस वन, ऑक्सीजन का oxidation number minus two, minus two को फोर से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो माइनस एट। अब मैग्नीज का ऑक्सीडेशन नंबर क्या होना चाहिए इसको बैलेंस करने के लिए, तो प्लस वन और माइनस एट हो जाता है माइनस सेवन, तो माइनस सेवन को बैलेंस करने के लिए मैग्नीज पर चार्ज होगा प्लस सेवन का, और प्लस सेवन हमारा सही आंसर है ऑप्शन डी। एमसीक्यू नंबर ट्वेंटी एट के अंदर कहा, एटी, एटी टू के अंदर कहा गया है what is the volume of one gram mole of a gas at one atmospheric and two seventy three kelvin. ये एमसीक्यू पहले भी आया था, ये रिपीट हो गया है। बहुत आसान सा है कि अगर एक ग्राम मोल है और प्रेशर है वन एटमॉस्फेरिक और टेम्परेचर है टू सेवेंटी थ्री केल्विन, तीनों कंडीशन स्टैंडर्ड कंडीशंस हैं। अब तीनों कंडीशंस पर जो हमारा मोलर वॉल्यूम होगा वो भी स्टैंडर्ड होगा, मोलर वॉल्यूम भी स्टैंडर्ड होगा और स्टैंडर्ड वॉल्यूम होता है ट्वेंटी टू पॉइंट फोर लीटर या ट्वेंटी टू पॉइंट फोर डेसीमीटर क्यूब। तो ये ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर है। एमसीक्यू नंबर एटी थ्री के अंदर कहा गया है इन द हाइड्रोलिसिस, हाइड्रोलिसिस के प्रोसेस में पीएच कांस्टेंट रहती है या चेंज हो जाती है, या वाटर फॉर्म होता है या एवोपरेट होता है। तो इसका सही आंसर है पीएच चेंज हो जाती है। आगे बढ़ते हैं, एटी फोर के अंदर हमसे पूछा गया है which one of the following molecule is linear in structure. कौन से मॉलिक्यूल का स्ट्रक्चर जो होगा वो यहाँ पर लीनियर होगा। तो एच सी एन का स्ट्रक्चर यहाँ पर बिल्कुल लीनियर होगा। एच का हाइड्रोजन का कार्बन के साथ बॉन्ड होता है सिंगल, फिर कार्बन का नाइट्रोजन के साथ बॉन्ड होता है ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड। लेकिन ये दोनों बॉन्ड होंगे, ये दोनों बॉन्ड्स पाई बॉन्ड हो जाएंगे और ये, ये वाला बॉन्ड पहला बॉन्ड कहलाएगा सिग्मा बॉन्ड और ये बॉन्ड भी सिग्मा बॉन्ड। तो टोटल टू सिग्मा बॉन्ड्स हो जाएंगे। इसका मतलब दो एक्टिव सेट ऑफ इलेक्ट्रॉन है। जब दो एक्टिव सेट ऑफ इलेक्ट्रॉन है तो हमारे पास स्ट्रक्चर बनेगा डायगोनल या लीनियर। जबकि वाटर का जो स्ट्रक्चर होगा वो हो जाएगा टेट्राहेड्रल, जबकि सी टू एच फोर के अंदर जो कार्बन का स्ट्रक्चर होता है वो होता है ट्राइगोनल, और एस ओ टू के अंदर जो स्ट्रक्चर होता है वो होता है टेट्राहेड्रल अगेन, या जिसको बेंट और एंगुलर भी कहा जाता है। सही आंसर है ऑप्शन सी। आइए आगे बढ़ते हैं। एटी फाइव के अंदर पूछा जा, पूछा जा रहा है सी एल टू मॉलिक्यूल के अंदर डायपोल मोमेंट क्या होगी। अब क्लोरीन के अंदर, नाइट्रोजन गैस के अंदर, या ओ टू गैस के अंदर, या एच टू के अंदर, या किसी भी मॉलिक्यूल के अंदर जब सिमिलर एटम्स हैं तो डायपोल मोमेंट जीरो होगी, क्योंकि पोलैरिटी का डिफरेंस जीरो होगा। आगे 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 बढ़ते हैं। एटी सिक्स के अंदर कहा गया है when fifty centimetre cube hydrogen react करता है ten centimetre cube of oxygen से at two ninety three kelvin and standard pressure, total volume mixture का क्या होगा। फिफ्टी सेंटीमीटर क्यूब हाइड्रोजन है और ऑक्सीजन गैस है टेन सेंटीमीटर क्यूब, दोनों का वॉल्यूम टोटल मिला के वैसे तो सिक्सटी सेंटीमीटर क्यूब बनता है, लेकिन ये दोनों गैसेस एक दूसरे से रिएक्ट कर जाएंगी। जब हाइड्रोजन गैस और ऑक्सीजन गैस एक दूसरे से रिएक्ट करेंगे तो ये फॉर्म कर लेंगे वाटर, और हमें पता है कि गैस का वॉल्यूम ज़्यादा होता है और लिक्विड वाटर का वॉल्यूम बहुत कम हो जाएगा, तो इसलिए हमारा सही आंसर हो जाएगा कि वॉल्यूम विल बी रिड्यूस्ड। तो सही आंसर है ऑप्शन बी डिक्रीजेस।
आगे बढ़ते हैं, एमसीक्यू नंबर 87 के अंदर कहा जा रहा है 4 moles of SO2 are oxidized to SO3, how many moles of oxygen gas are required. तो देखिए SO2 के 4 मोल्स हैं और SO3 के आ, आगे जाके सल्फर ट्राइऑक्साइड गैस फॉर्म हो रही है। हमें ऑक्सीजन गैस के मोल्स फाइंड आउट करने हैं, इक्वेशन को बैलेंस करना है, बैलेंस करना है। सल्फर के 4 मोल्स हैं, सल्फर 4 हैं और प्रोडक्ट वाली साइड में भी सल्फर 4 है, तो सल्फर तो 4 बराबर हैं। ऑक्सीजन की बात करते हैं, ऑक्सीजन 4 3 ज़ा 12, जबकि यहाँ पर ऑक्सीजन की बात करें, यहाँ पर ऑक्सीजन 4 2 ज़ा 8, इसका मतलब 8 प्लस 4 होगा तो जाके 12 बन जाएगा। अब इसको 4 करने के लिए आपको टू ओ टू करना पड़ेगा, यानी कि 2 मोल्स ऑक्सीजन गैस के रिक्वायर्ड होंगे। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। एमसीक्यू नंबर 88 के अंदर हमसे कहा जा रहा है in gold plating mostly cathode is made up of. Gold plating में कैथोड आमतौर पे किस चीज़ का बनाया जाता है? देखें गोल्ड प्लेटिंग में एनोड उसको बनाया जाता है जिसके ऊपर गोल्ड की प्लेटिंग करनी हो, जबकि कैथोड उसको बनाया जाता है जिससे गोल्ड प्लेटिंग करनी हो। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा कि गोल्ड, गोल्ड को ही कैथोड बनाया जाएगा। आमतौर पे सिल्वर को एनोड बनाया जाता है या निकल वगैरह को एनोड बनाया जाता है। आगे बढ़ते हैं, 89 के अंदर हमसे पूछा गया है हाइब्रिडाइजेशन मीन्स। हाइब्रिडाइजेशन का मतलब क्या होता है? तो हाइब्रिडाइजेशन का मतलब होता है mixing of atomic orbitals. Atomic orbitals को मिक्स करने के प्रोसेस को हम लोग कहते हैं हाइब्रिडाइजेशन। एमसीक्यू नंबर 90 के अंदर हमसे पूछा जा रहा है periodic table contains highest number of this. Periodic table में सबसे ज़्यादा क्या चीज़ें शामिल हैं? मेटल्स, नॉन मेटल्स या मेटलॉइड्स वगैरह या सेमी मेटल्स। तो देखिए पीरियोडिक टेबल में सबसे ज़्यादा शामिल हैं मेटल्स। मेटलॉइड सिर्फ 4 हैं और नॉन मेटल्स 19 या 17 हैं, जो कि तादाद में काफ़ी कम है। आगे बढ़ते हैं एमसीक्यू नंबर 19 के ऊपर, 91 के ऊपर। 91 के अंदर कहा जा रहा है starch is a polymer of. Starch इसमें से किस चीज़ का पॉलीमर है? तो स्टार्च पॉलीमर है ग्लूकोज का। 92 के अंदर कहा गया है आइसोमर्स मस्ट हैव। आइसोमर्स के पास क्या चीज़ कॉमन होनी चाहिए? तो आइसोमर्स के पास मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होना चाहिए। Isomers must have same. Isomers के पास क्या चीज़ सेम होनी चाहिए? तो आइसोमर्स के पास मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होना चाहिए, उनका स्ट्रक्चरल फार्मूला डिफरेंट होता है। 93 के अंदर हमसे पूछा जा रहा है electrons of the following substances act as nucleophile, कि इनमें जो इलेक्ट्रॉन्स हैं इन सब्सटेंसेस के वो न्यूक्लियोफाइल के तौर पर एक्ट करेंगे, बेंजीन या ईथेन या बोथ या नन ऑफ दीज। देखिए अगर बेंजीन की बात करेंगे तो बेंजीन के अंदर जो कार्बन है वो न्यूक्लियोफाइल के तौर पे एक्ट करता है और उसके साथ जो हाइड्रोजन होता है वो इलेक्ट्रोफाइल के तौर पे बिहेव करता है। सिमिलरली अगर हम ईथेन की बात करेंगे तो ईथेन के अंदर भी सी टू एच सिक्स लिखा हुआ है, ये जो कार्बन है ये कार्बन न्यूक्लियोफाइल के तौर पे बिहेव करता है और हाइड्रोजन जो वो इलेक्ट्रोफाइल के तौर पे बिहेव करता है। इसका मतलब दोनों के कार्बन्स न्यूक्लियोफाइल के तौर पे बिहेव कर रहे हैं, तो सही आंसर हो जाएगा बोथ।
94 पर बढ़ते हैं। 94 के अंदर कहा गया है at which temperature motion of molecules ceases. कौन से टेम्परेचर पे गैसेस के मॉलिक्यूल्स का मोशन रुक जाता है, सीज हो जाता है? तो इसका सही आंसर है minus two seventy three degree centigrade और minus two seventy three degree centigrade बराबर होता है जीरो केल्विन के। ये ओके नहीं लिखा हुआ, ये जीरो केल्विन लिखा हुआ है। जीरो केल्विन मतलब जहाँ पर सारी गैसेस लिक्विफाई हो जाती हैं और इस मौके पर गैसेस का जो मोशन होता है वो रुक जाता है। आगे बढ़ते हैं एमसीक्यू नंबर 95 पे। तो 95 के अंदर हमें कहा गया है इन बीटा नेगेटिव डीके, यानी नेगेटिव बीटा पार्टिकल डीके हो रहा है एक एलिमेंट के अंदर से, तो मास नंबर डिक्रीज हो जाएगा बाय वन या इंक्रीज हो जाएगा बाय वन या डिक्रीज हो जाएगा बाय टू या remain same, mass number same रहेगा। देखें बीटा का ताल्लुक, बीटा के ऊपर नेगेटिव चार्ज मौजूद है, बीटा माइनस का ताल्लुक होता है एटॉमिक नंबर से। अगर negative, negative beta particle emit हो रहा है, नेगेटिव बीटा पार्टिकल इमिट होने की वजह से जो एटॉमिक नंबर होता है वो इंक्रीज हो जाता है बाय वन, जबकि अगर positive beta particle, positive beta particle emit हो रहा है तो इसका एटॉमिक नंबर डिक्रीज हो जाएगा, atomic number decreases by one. जब एटॉमिक नंबर बढ़ेगा तो मास नंबर भी बढ़ेगा, तो इसलिए सही आंसर हो जाएगा कि अगर बीटा का नेगेटिव पार्टिकल डिके हो रहा है तो एटॉमिक नंबर एक बढ़ रहा है तो उसका मास नंबर भी एक बढ़ जाएगा। आगे बढ़ते हैं एमसीक्यू नंबर 96 पे हमसे पूछा जा रहा है shape of orbital is predicted by. Shape of orbital इनमें से किस चीज़ से प्रिडिक्ट की जाती है? शेप ऑफ ऑर्बिटल डिपेंड करती है एजीम्यूथल क्वांटम नंबर के ऊपर, और एजीम्यूथल क्वांटम नंबर हमारा सही आंसर होगा। अगर हम बात करें एल की, एजीम्यूथल क्वांटम नंबर को एल से शो करते हैं, अगर एल की वैल्यू जीरो हो तो ये होता है एस ऑर्बिटल, और एस ऑर्बिटल की शेप स्फेरिकल होती है। अगर बात करें एल इक्वल्स टू वन की तो ये होता है पी ऑर्बिटल, और पी ऑर्बिटल की shape dumbbell. L equals to two है तो डी ऑर्बिटल, और डी ऑर्बिटल की शेप होती है डम्बल, और एफ ऑर्बिटल की शेप जो होती है वो सॉसर लाइक होती है, उसकी एल की वैल्यू होती है थ्री, लेकिन एफ ऑर्बिटल की शेप कंफर्म नहीं है, काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर इसका। एमसीक्यू नंबर 97 पे बढ़ते हैं। 97 के अंदर कहा जा रहा है सोडियम और N A over H G mixture है किस चीज़ का, तो सोडियम अमलगम है ये, सोडियम अमलगम मिक्सचर है सॉलिड इन लिक्विड या लिक्विड इन सॉलिड या लिक्विड इन गैस या नन ऑफ दीज। देखिए अगर हम सोडियम की बात करें तो सोडियम सॉलिड फॉर्म में होता है, जबकि मरकरी जो होता है वो लिक्विड फॉर्म के अंदर होता है। तो आप बोल सकते हैं कि सॉलिड लिक्विड के अंदर डिसॉल्व हुआ है, तो solid in liquid option A is the right answer. 98 पर बढ़ते हैं। 98 के अंदर कहा जा रहा है unit of dissociation constant of water P K W is. देखिए यूनिट ऑफ डिसोसिएशन कांस्टेंट जो है इसका यूनिट ही आप जहन में रख लीजिए, इसका यूनिट होता है मोल्स पर लीटर। अब आपको किसी भी सब्सटेंस के बारे में पूछा जा सकता है, मोल्स पर डेसीमीटर क्यूब को हम मोल्स पर लीटर भी कह सकते हैं। तो सही आंसर क्या हो जाएगा हमारे पास, option A moles per decimetre cube.
एमसीक्यू नंबर 99 के अंदर हमसे पूछा जा रहा है when an endothermic reaction takes place the temperature of surrounding. जब एक एंडोथर्मिक रिएक्शन होता है तो सराउंडिंग के टेम्परेचर पर क्या अफेक्ट पड़ता है? एंडोथर्मिक रिएक्शन के अंदर सराउंडिंग से हीट एब्जॉर्ब होती है और सिस्टम में जाती है। जब सराउंडिंग से हीट एब्जॉर्ब होके सिस्टम में जाएगी तो सराउंडिंग का टेम्परेचर कम हो जाएगा। सराउंडिंग से हीट एब्जॉर्ब होके सिस्टम में जाएगी तो सिस्टम का टेम्परेचर या सिस्टम का हीट कंटेंट बढ़ जाएगा, जबकि सराउंडिंग का टेम्परेचर कम हो जाएगा या सराउंडिंग का हीट कंटेंट कम हो जाएगा। तो सही आंसर हो जाएगा कि temperature of surrounding decreases. MCQ number 100 में हमसे पूछा जा रहा है what is the best reducing agent. Reducing agent वो होता है जो सामने वाले को रिडक्शन करवाए, यानी कि हाइड्रोजन गेन करवाए, H प्लस आयन गेन करवाए। अब इसमें H प्लस आयन कौन इजीली लॉस कर देगा, तो इसका सही आंसर है आई माइनस। देखिए हाइड्रोजन आयोडाइड ये आसानी से बॉन्ड टूट जाता है इसका, तो हाइड्रोजन H प्लस आयन अलग हो जाता है और आई माइनस आयन अलग हो जाता है। अब जब हाइड्रोजन आयोडाइड टूट जाएगा तो H प्लस आयन अलग होगा और H प्लस आयन कोई भी आसानी से गेन कर सकेगा, तो इसलिए बेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट हुआ, जबकि HF इतनी आसानी से नहीं टूटता, तो वो हमारा रॉन्ग ऑप्शन है। एमसीक्यू नंबर 101 के अंदर कहा जा रहा है which element has heat highest heat of hydration. तो इसमें सबसे ज़्यादा हीट ऑफ हाइड्रेशन किसकी है? इसको भी हमने डिस्कस किया था कि हीट ऑफ हाइड्रेशन में चार्ज ज़्यादा होना चाहिए और साइज छोटा होना चाहिए। देखिए यहाँ पे चार्ज मैग्नीशियम के ऊपर भी प्लस टू है और बेरिलियम पे भी प्लस टू है, जबकि पोटेशियम पे प्लस वन और सोडियम पे प्लस वन का चार्ज है, तो ये दोनों तो रॉन्ग ऑप्शन है क्योंकि इन पे चार्ज कम है। बेरिलियम और मैग्नीशियम में साइज देखते हैं किसका छोटा है, तो बेरिलियम का साइज छोटा होता है क्योंकि वो ग्रुप के टॉप पर आता है, इसका साइज छोटा है और चार्ज ज़्यादा है, तो इसीलिए ये हमारा सही आंसर होगा, मैग्नीशियम यहाँ पर रॉन्ग ऑप्शन हो जाएगा। अगर हम बात करते हैं एमसीक्यू नंबर 102 की, तो bleaching powder can be prepared by passing chlorine with. Bleaching powder chlorine, bleaching powder कैसे बनाया जा सकता है जब क्लोरीन गैस को किसके साथ में रिएक्ट करवाया जाए? तो क्लोरीन गैस को रिएक्ट करवाएं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ, तो हमारे पास ब्लीचिंग पाउडर फॉर्म होगा। अब ये रिएक्शन कौन सा था? ये रिएक्शन था हैजिन क्लेवर प्रोसेस। 103 के अंदर कहा गया है S P three hybridization has, S P three hybridization में कौन सी ज्योमेट्री होती है? तो एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन के अंदर टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री होती है, लीनियर ज्योमेट्री होती है एस पी के अंदर और ट्राइगोनल ज्योमेट्री होती है एस पी टू के अंदर। एमसीक्यू नंबर 104 के अंदर कहा गया है solubility of ionic compound is high in, ionic compounds की सॉल्युबिलिटी किस चीज़ के अंदर ज़्यादा होती है? तो आयोनिक कंपाउंड्स की सॉल्युबिलिटी ज़्यादा होती है पोलर सॉल्वेंट्स में, क्योंकि आयोनिक कंपाउंड्स की पोलैरिटी ज़्यादा है तो वो वाटर जैसे सॉल्वेंट्स में, जैसे वाटर, वाटर के सॉल्वेंट, वाटर की पोलैरिटी भी ज़्यादा है, तो इसलिए आयोनिक कंपाउंड्स बड़ी इजीली पोलर सॉल्वेंट्स में डिजॉल्व हो जाते हैं। ईथर ऑर्गेनिक सॉल्वेंट है, नॉन पोलर है, तो इसके अंदर पोलर सॉल्वेंट्स, पोलर, अ, आयोनिक कंपाउंड डिसॉल्व नहीं होते हैं, सिमिलरली बेंजीन और non polar solvents. MCQ number 105 के अंदर हमसे कहा जा रहा है molecular formula of butane is. Butane का मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या होता है? तो ब्यूटेन का मॉलिक्यूलर फार्मूला होता है C four H ten. MCQ number 106 के अंदर हमसे कहा जा रहा है German silver is an alloy of. German silver सिर्फ नाम का सिल्वर है, इसके अंदर सिल्वर नहीं होता। जर्मन सिल्वर के अंदर निकल, कॉपर और जिंक शामिल होता है, तो इसलिए सही आंसर हो जाएगा all of these. 107 energy of activation is lowered by. Energy of activation कैसे लोअर होती है कि हम कैटलिस्ट यूज करते हैं, जब हम पॉजिटिव कैटलिस्ट डालते हैं तो वो एक्टिवेशन एनर्जी को गिरा देता है और रेट ऑफ रिएक्शन को बढ़ा देता है। 108 पे बात करें तो मोस्ट कॉमन गैस एटमॉस्फेयर में कौन सी है? तो ये बात तो सबको पता है, नाइट्रोजन गैस। 109 के अंदर हमसे कहा गया है when Grignard reagent reacts with carbon dioxide one product is obtained. देखें जब ग्रिग्नार्ड रिएजेंट को कार्बन डाइऑक्साइड के साथ में रिएक्ट करते हैं तो हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड के साथ रिएक्ट करवाने पास के बाद हमारे पास आगे जाके बनता है कार्बोक्सिलिक एसिड। तो जो भी कार्बोक्सिलिक एसिड होगा वो हमारे पास सही आंसर होगा। अब यहाँ पे प्रोपेन मौजूद है और मीथानोइक एसिड मौजूद है और इथानोइक एसिड मौजूद है, तो हमारे पास दोनों ही आंसर्स पॉसिबल हैं। इसका सही आंसर होना चाहिए था both A and B. Both A and B इसलिए क्योंकि अगर आपने मिथाइल मैग्नीशियम आयोडाइड को, अ, मिथाइल मैग्नीशियम आयोडाइड को लिया और इसको कार्बन डाइऑक्साइड के साथ में रिएक्ट करवाया तो इथानोइक एसिड फॉर्म होगा और इस तरह से फिर दूसरे फॉर्म होंगे। तो हमारा सही answer both A and B होगा। 110 पर चलते हैं। एमसीक्यू नंबर 110 के अंदर कहा जा रहा है in alkene molecular number of molecule number of sigma bond present between carbon atom is. मतलब कार्बन एटम्स के अंदर पूछ, कार्बन एटम्स पूछ रहे हैं कि कार्बन एटम्स कार्बन, इस एमसीक्यू नंबर वन, वन, 110 के अंदर हमसे पूछा जा रहा है अल्कीन मॉलिक्यूल में नंबर ऑफ सिग्मा बॉन्ड जो कि प्रेजेंट होते हैं कार्बन एटम्स के दरमियान में वो कितने होते हैं। देखिए अगर हम अल्कीन की बात करें तो कार्बन और कार्बन के दरमियान में डबल कोवेलेंट बॉन्ड होगा, तो उसमें पहला सिग्मा बॉन्ड है और बाकी दूसरा पाई बॉन्ड है। अब ये पहला वाला सिग्मा बॉन्ड ही हमारा सही आंसर है कि वन सिग्मा बॉन्ड यहाँ पर प्रेजेंट होगा। एमसीक्यू नंबर 111 पर चलते हैं। इस एमसीक्यू के अंदर कहा जा रहा है acid catalysed esterification of carboxylic acid, which one of the following as its final product. Carboxylic acid की एस्टेरिफिकेशन करवाई जा रही है तो हमारे पास फाइनल प्रोडक्ट क्या फॉर्म होंगी? तो इसका आंसर है ईस्टर। आप ज़्यादा कंफ्यूज ना हो, सिर्फ एस्टेरिफिकेशन का वर्ड पढ़ेंगे तो आपको समझ आ जाएगा कि ईस्टर फॉर्म होगा। और ईस्टर का फॉर्मूला होता है R C double O R. आइए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू पे हमसे कहा जा रहा है nitrogen present in some fertilizer helps plant. Nitrogen जो कि बहुत सारी फर्टिलाइजर्स के अंदर मौजूद होती है वो प्लांट्स को किस चीज़ में मदद करती है? तो देखिए प्लांट्स, नाइट्रोजन जो है, नाइट्रोजन प्लांट्स को अमाइनो एसिड्स फॉर्म करने में मदद करती है। अब नाइट्रोजन जब अमाइनो एसिड्स बनाने में मदद करती है तो फिर अमाइनो एसिड से बन जाते हैं प्रोटीन्स, और फिर प्रोटीन्स प्लांट्स को ग्रो होने में मदद करते हैं। यानी कि हमारा सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर टू प्रोड्यूस प्रोटीन्स। आपको पता है कि बॉडी के अंदर भी, ह्यूमन बॉडी के अंदर भी प्रोटीन्स ही हैं जो कि इंसान के किसी भी बॉडी के हेयर, स्किन या दूसरी चीज़ों को, नेल्स वगैरह को ग्रो करने के लिए ज़रूरी होते हैं। इसी तरह प्लांट्स को ग्रो करने के लिए भी प्रोटीन्स की ज़रूरत पड़ती है। एमसीक्यू नंबर 114 में कहा जा रहा है the least accurate of the volumetric measuring device is. इसमें सबसे लीस्ट एक्यूरेट वॉल्यूम मेजर करने वाली डिवाइस कौन सी है? देखिए, जिसका साइज जितना बड़ा होगा उतना वो लीस्ट एक्यूरेट हो जाएगा, और जिसका साइज जितना छोटा होगा, जिसका बोर होल जितना कम होगा, वो उतना ही ज़्यादा एक्यूरेट होगा। यहाँ पर पिपेट सबसे ज़्यादा मोस्ट हाईली एक्यूरेट डिवाइस है, जो कि पिपेट के, क्योंकि पिपेट का साइज बहुत छोटा होता है तो वो बहुत एक्यूरेट वॉल्यूम बताती है। लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ा साइज है ग्रेजुएटेड सिलेंडर का। ग्रेजुएटेड सिलेंडर और फिर उसके बाद बोर बोर होल साइज जो बड़ा होता है वो ब्यूरेट का बड़ा होता है, इसलिए ब्यूरेट और ग्रेजुएटेड सिलेंडर दोनों ही लीस्ट एक्यूरेट होते हैं, लेकिन ज़्यादा लीस्ट एक्यूरेट हो जाएगा ग्रेजुएटेड सिलेंडर। वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क का बोर होल साइज छोटा होता है इसलिए वो भी एक्यूरेट होगा, और पिपेट क्योंकि इसका भी बोर होल साइज छोटा है तो ये भी एक्यूरेट है। आगे बढ़ते हैं एमसीक्यू नंबर 115 पे। तो इसके अंदर कहा जा रहा है the average translational kinetic energy is directly proportional to absolute temperature. जो काइनेटिक एनर्जी है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है एब्सोल्यूट टेम्परेचर के, और ये स्टेटमेंट किसकी है? देखिए ये स्टेटमेंट है चार्ल्स लॉ की। चार्ल्स लॉ के अंदर ये स्टेटमेंट है हेनरीज लॉ की, सॉरी चार्ल्स लॉ के अंदर वॉल्यूम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है टेम्परेचर के, हेनरीज लॉ के अंदर directly kinetic energy directly proportional हो जाती है टेम्परेचर के। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा हेनरीज लॉ। आइए आगे बढ़ते हैं एमसीक्यू नंबर 116 पे। यहाँ पे कहा जा रहा है which of the following has dielectric constant has the highest dielectric constant. इसमें सबसे ज़्यादा हाईएस्ट डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट किसका होगा? वाटर। वाटर के पास डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, वाटर का डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट सबसे ज़्यादा होगा क्योंकि आप इसको सबसे आसानी से चेक कर सकते हैं। देखें यहाँ पे लिखा हुआ है मिथाइल अल्कोहल, फिर दोबारा इथाइल अल्कोहल और फिर दोबारा प्रोपाइल अल्कोहल। प्रोपाइल अल्कोहल नहीं, सॉरी एक्चुअली ये है ब्यूटाइल अल्कोहल। ये तीनों सॉल्वेंट्स हैं, ये तीनों सॉल्वेंट्स ऑर्गेनिक हैं। अब तीनों सॉल्वेंट्स अगर ऑर्गेनिक हैं तो तीनों सही आंसर नहीं हो सकते। इसका मतलब जो एक बिल्कुल अलग ऑप्शन गिवन है वाटर, यानी कि जो पोलर सॉल्वेंट है वही हमारा सही आंसर होगा। तो water is the right answer. आइए आगे बढ़ते हैं एमसीक्यू नंबर 117 पे। एमसीक्यू नंबर 117 में कहा जा रहा है layers of carbon atom in graphite are held together by. जो ग्रेफाइट है, ग्रेफाइट की जो लेयर्स हैं कार्बन एटम के दरमियान में, वो कौन सी फोर्सेस के थ्रू जुड़ी हुई होती हैं आपस में? तो इसका सही आंसर है वेंडर वॉल्स फोर्सेस। 118 पे पूछा जा रहा है which of the following compound gives silver mirror test. इसमें कौन सा कंपाउंड है जो कि सिल्वर मिरर टेस्ट देता है? देखिए सिल्वर मिरर टेस्ट अल्डिहाइड देता है, तो यहाँ पर हमें चेक करना पड़ेगा कि अल्डिहाइड कौन सा है। अल्डिहाइड का जनरल फॉर्मूला होता है आर सी एच ओ।
यहाँ पे R C double O H लिखा हुआ है तो इसका मतलब ये कार्बोक्सिलिक एसिड है, ये सही आंसर नहीं होगा। यहाँ पर ओ एच लिखा हुआ है तो इसका मतलब ये अल्कोहल है और अल्कोहल भी हमारा राइट आंसर नहीं है, जबकि यहाँ पर ऑक्सीजन अकेला लिखा हुआ है और उसकी दोनों साइड्स पर अल्काइल ग्रुप है तो ये बन जाएगा ईथर और ईथर भी हमारा सही आंसर नहीं है। जबकि आप ऑप्शन सी पे फोकस करें, यहाँ पे सी एच ओ लिखा हुआ है, सी एच ओ अल्डिहाइड है, तो अल्डिहाइड हमारा सही आंसर हो जाएगा क्योंकि यही सिल्वर मिरर टेस्ट देता है। एमसीक्यू नंबर 119 पर चलते हैं। इसमें पूछा जा रहा है this molecule is belongs to, ये मॉलिक्यूल किस चीज़ से बिलोंग करता है। यहाँ पर लिखा हुआ है कार्बन, कार्बन के ऊपर हाइड्रोजन, नीचे अल्काइल ग्रुप और साथ में सी डबल ओ एच और यहाँ पे अमाइन ग्रुप। देखिए अमाइन ग्रुप है, एन एच टू ग्रुप जो है वो अमाइन ग्रुप है, जबकि C double O H carboxylic acid group है। तो ये एसिड है और यहाँ पे अमाइन ग्रुप है, तो कॉमनली ये कहलाते हैं अमाइनो एसिड। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अमाइनो एसिड। आइए आगे बढ़ते हैं। एमसीक्यू नंबर 120 पे हमसे पूछा जा रहा है which of the following is not a polymer, इसमें कौन सी चीज़ पॉलीमर नहीं है। प्लास्टिक पॉलीमर है तो ये हमारा रॉन्ग ऑप्शन हो जाएगा। अगर ग्लाइकोजन की बात करेंगे, ग्लाइकोजन भी पॉलीमर है कार्बोहाइड्रेट्स का, और लेट्स से स्टार्च की बात करते हैं तो स्टार्च भी कार्बोहाइड्रेट है और ये एक पॉलीमर है, दोनों पॉलीसैकेराइड्स के अंदर आते हैं, ये दोनों पॉलीसैकेराइड्स कार्बोहाइड्रेट्स हैं, तो ये सब पॉलीमर्स हैं। लेकिन अगर हम पेट्रोलियम की बात करेंगे तो पेट्रोलियम क्रूड ऑयल को बोलते हैं और ये मिक्सचर होता है बहुत सारे हाइड्रोकार्बन्स का। ये पॉलीमर नहीं होता बल्कि ये मिक्सचर होता है बहुत सारे हाइड्रोकार्बन्स का। तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर होगा। आइए आगे बढ़ते हैं। एमसीक्यू नंबर 121 पे हमसे कहा जा रहा है H plus ion concentration of water is one exponential minus seven, P O H water की क्या होगी। सबसे पहले आप उसकी पी एच निकाल लें, एक्सपोनेंट माइनस सेवन लिखा हुआ है और कोफिशिएंट है वन। जब कोफिशिएंट वन होता है तो हम पावर को साइन, पावर का साइन चेंज कर देते हैं। जैसे हमारे पास माइनस सेवन है तो पी एच बन जाएगी प्लस सेवन। अगर पी ओ एच निकालनी है तो फोर्टीन में से सेवन को माइनस कर दें तो पी ओ एच भी सेवन ही आएगी। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा option B seven is the right answer. आगे बढ़ते हैं एमसीक्यू नंबर 122 पे हमसे यहाँ पर पूछा जा रहा है which class of compounds can be obtained by oxidation of secondary alcohol. जब हम, जब हम सेकेंडरी अल्कोहल को ऑक्सीडाइज करेंगे तो क्या चीज़ हमारे पास फॉर्म होगी। देखिए अगर हम अल्कोहल को ऑक्सीडाइज करते हैं और अल्कोहल से मुराद प्राइमरी अल्कोहल को, अगर हम प्राइमरी अल्कोहल को ऑक्सीडाइज करते हैं तो हमारे पास आगे जाके फॉर्म होता है अल्डिहाइड, और अल्डिहाइड को अगर हम मजीद ऑक्सीडाइज करें तो वो आगे जाके बन जाएगा कार्बोक्सिलिक एसिड, कार्बोक्सिलिक एसिड। अगर हम सेकेंडरी अल्कोहल की बात करते हैं तो सेकेंडरी अल्कोहल को ऑक्सीडाइज करने पे आगे जाके बनता है कीटोन, और कीटोन को फर्दर ऑक्सीडाइज करने पे आगे जाके फॉर्म हो जाएगा ईस्टर। टर्सरी अल्कोहल की ऑक्सीडेशन नहीं होती, तो हमारा यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा कि सेकेंडरी अल्कोहल की ऑक्सीडेशन करवाने पर आगे जाके कंपाउंड फॉर्म होगा कीटोन।